हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? Welcome to Unacademy, let's crack UPSC CSE Hindi. It's me Chanchal Kumar Sharma और एक बार फिर से m laxmikant भारत के संविधान और राजव्यवस्था की हमारी इस सीरीज में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और अभी हम लोग कल शुरू किए थे चैप्टर नंबर 17, इस किताब का अध्याय 17 कल हम लोगों ने स्टार्ट किया था, जो कि भारत के संविधान का भाग 5 भी है और यह है भारत के राष्ट्रपति। भारत के संविधान का जो 5 है, भाग 5, जिसे हम लोग संघ के नाम से जानते हैं। इसमें सबसे पहले संघ की कार्यपालिका है, तो वही हम लोग पढ़ रहे हैं राष्ट्रपति। और राष्ट्रपति जो भारत के प्रथम नागरिक हैं, संघ की कार्यपालिका के प्रमुख हैं, देश का प्रतिनिधित्व करते हैं। पहले भी मैंने आपसे कहा कि हमारे यहाँ संसदीय प्रणाली है तो दोहरी कार्यपालिका होती है, इसलिए राष्ट्रपति जो है वो हमारे देश के नाम मात्र के प्रधान हैं, लेकिन प्रधान तो हैं। अब आगे जो है, कल हमने राष्ट्रपति का निर्वाचन, राष्ट्रपति पद की योग्यता, उनकी पद से जुड़ी हुई शर्तें, इसके अलावा शपथ, शपथ का प्रारूप, शपथ कौन दिलाता है, भूतपूर्व राष्ट्रपति को क्या-क्या सुविधाएं होती है, वो सब कुछ हो चुका था। आज के सेशन में हम बात करेंगे भारत के राष्ट्रपति को हटाने के बारे में। जो राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया है, जिसे इंपीचमेंट कहा जाता है, जिसे महाभियोग कहा गया है संविधान में, तो महाभियोग जो अनुच्छेद 61 में है वो क्या है, महाभियोग। और महाभियोग के साथ हम बात करेंगे भारत के राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वही है इसमें, क्योंकि भारत के राष्ट्रपति को कई तरह की शक्तियां हैं। एक्चुअली संविधान में कहीं भी एक जगह पर ऐसा नहीं लिखा हुआ है कि ये ये शक्तियां भारत के राष्ट्रपति के पास होंगी, पर जब हम पूरा संविधान पढ़ते हैं तो उसमें भारत के राष्ट्रपति की कई सारी शक्तियां हमें बिखरी हुई मिलती है। हम इन सारी शक्तियों को एक साथ इकट्ठा करके समझने की कोशिश करेंगे। इसमें भारत के राष्ट्रपति की कार्य की कार्य शक्तियां, एग्जीक्यूटिव पावर्स, भारत के राष्ट्रपति की विधायी शक्तियां, लेजिस्लेटिव पावर्स, भारत के राष्ट्रपति की वित्तीय शक्तियां, फाइनेंशियल पावर्स, आपातकालीन शक्तियां, इमरजेंसी पावर्स, कूटनीतिक शक्तियां, स्ट्रेटेजिक पावर्स और सैन्य शक्तियां, मिलिट्री पावर्स। तो ये सारी शक्तियों पर हम लोग बात करेंगे। भारत के राष्ट्रपति को बहुत सारी शक्तियां ऐसे हमारे संविधान ने दी हैं। तो चलिए स्टार्ट करें सेशन, लेकिन उससे पहले आप लोगों को मुझे बताना है कि आपको मेरी आवाज ठीक से सुनाई दे रही है। Just confirm, am I audible?
चलिए, तो आपको आवाज ठीक से आ रही हो तो एक बार मुझे कमेंट करके कंफर्म करिए, और दूसरा कि सेशन को शेयर कीजिए, ठीक है। दूसरे जो आपके भाई बंधु हैं जो तैयारी कर रहे हैं, जो आपके जान पहचानने वाले हैं, तो उनके साथ सेशन को शेयर कीजिए ताकि वो लोग भी जल्दी से क्लास को ज्वाइन कर ले, क्योंकि फिर वो लेट आएंगे, बीच में आएंगे और आधी बात समझ में आएगी, आधी बात समझ में नहीं आएगी। और फिर अगर आपको कभी कोई डाउट हो ना तो आप कमेंट बॉक्स में पूछिए कि क्या ऐसा है या नहीं है ना। बहस करने की जगह आप पूछिए कि क्या ऐसा होता है कि नहीं होता है। ओके, चलिए तो स्टार्ट करते हैं <clears throat> Bharat की राज व्यवस्था वाला ये सेशन। आपको पता है कि इस समय ये सेशन आप अनअकैडमी के यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं और आप अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेकर घर बैठे कंप्लीट प्रिपरेशन <clears throat> UPSC की कर सकते हैं। मैं और मेरे साथ इंडिया के जो बेस्ट एजुकेटर्स हैं UPSC CSE के, वो यहाँ आपको गाइड करते हैं, आपको पूरी प्रिपरेशन में हेल्प करते हैं। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए कई तरीके, एक तो आप अमाउंट जो भी पैसा है वो दे के ले सकते हैं, लेकिन एक तरीका फ्री वाला भी है। आप में से कोई भी 27 मार्च को ये होगा अनअकैडमी का सिविल सर्विसेज चैंपियनशिप, इस संडे को आने वाले, और ये मेरा रेफरल कोड है। इस कोड को यूज करके आप इसमें भाग ले सकते हैं। इस टेस्ट में आपके परफॉर्मेंस के दम पर, अपनी काबिलियत के दम पर आप अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन फ्री में भी ले सकते हैं। और भी कई सारे प्राइसेस हैं, तो सी के लाइव रेफरल कोड यूज करिए और इस सिविल सर्विसेज चैंपियनशिप का भाग बनिए। फिर वो बच्चे जिनका प्रीलिम्स हो गया है, मेंस हो गया है और 2021 का इंटरव्यू वो लोग देने वाले हैं, तो ऐसे होनहार छात्रों के लिए अनअकैडमी लाया है फ्री इंटरव्यू प्रोग्राम। ये प्रोग्राम 2021 के मेंस वाले बच्चों के लिए जिनका निकला है, और आपको फ्री में अनअकैडमी यहाँ मॉक इंटरव्यू की प्रिपरेशन करवाएगा, कोई पैसा कोई चार्ज नहीं। पिछले साल भी 170 प्लस टॉपर्स यहाँ से सेलेक्ट हुए हैं। एक्सपर्ट्स का पैनल बनेगा और वो पैनल आपसे क्वेश्चन पूछेगा और आपकी जो प्रिपरेशन है वो आपकी यहाँ से हो जाएगी बढ़िया से, और उसके लिए कोई पैसा भी आपसे नहीं लिया जा रहा है अनअकैडमी की तरफ से। फिर आप जीएस का और सीसेट का प्रीलिम्स का टेस्ट सीरीज का सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं, लाइट वाला छह महीने या साल भर का। आइकॉनिक ले सकते हैं अगर आपको एक पर्सनल कोच चाहिए, डेली आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस, तो सी के लाइव रेफरल कोड यूज करिए, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। या एक साल, दो साल, तीन साल का नॉर्मल प्लस या आइकॉनिक कोई सा भी सब्सक्रिप्शन आप लें जो आपके रिक्वायरमेंट हो। आपको सिर्फ जीएस पढ़ना है तो सिर्फ जीएस का, ऑप्शनल पढ़ना है तो सिर्फ ऑप्शनल का, दोनों पढ़ना है तो कॉम्बो का, एक साल के लिए, दो साल के लिए, तीन साल के लिए इस रेफरल कोड को अप्लाई करिए और यहां से आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। जैसे ही आप सी के लाइव रेफरल कोड अप्लाई करोगे तुरंत आपका टेन परसेंट अमाउंट कम हो जाएगा।
लोन भी एक ऑप्शन है, लोन लेकर भी अगर आपके पास एक साथ पैसा नहीं है, लोन भी आप ले सकते हो, लोन से भी सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। चलिए, तो भारत के राष्ट्रपति वाला जो अध्याय है, अध्याय सत्रह, आ गए सब लोग? <clears throat> काफी आ चुके हैं और काफी जो है अभी रास्ते में है, कहीं ट्रैफिक में अटक गए होंगे, कहीं बिजी होंगे, बट धीरे धीरे वो लोग भी हमें ज्वाइन करेंगे। तो चलो शुरू करें। कल वाले सेशन से तो आपको कोई टॉक, कोई डाउट नहीं होगा। कल मैंने आपको बताया एकल संक्रमणीय आनुपातिक मत पद्धति, proportional representation by means of single transferable vote system, ये राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया है। इसके द्वारा एक बैलेट पेपर, एक मतपत्र दिया जाता है, वरीयता आपको देनी पड़ती है सभी कैंडिडेट्स को, उम्मीदवारों को, और फिर भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन हो जाता है। जिस व्यक्ति को एक मिनिमम से ज्यादा, निश्चित अनुपात से ज्यादा मत प्राप्त होते हैं वो विजेता होता है। गणना कैसे होती है, राज्यों के विधायकों के जो विधानसभा सदस्य हैं उनके मत का मूल्य कैसे निकाला जाता है, सांसद के मत का मूल्य कैसे निकाला जाता है, वो सब हमने कल डिस्कस कर लिया था। ओके <coughs> तो अब हम बात करेंगे भारत के राष्ट्रपति की पदावधि, उन पर महाभियोग की जो प्रक्रिया है और उनकी पद में जो रिक्तता है वो कैसे होती है। तो राष्ट्रपति के बारे में आपको पता होगा कि पदावधि सब जानते हैं कि पांच साल है। अब पांच साल कब से जाने जाते हैं मानते हैं? <clears throat> कब से जानते हैं, कब से माना जाता है? शपथ ग्रहण करने से नहीं, जिस दिन से राष्ट्रपति पद धारण करते हैं उस तारीख से पांच साल। कई लोग यहाँ पर एक गलत फहमी का शिकार हैं, उन्हें लगता है कि शपथ ग्रहण करने के बाद से ही कार्यकाल शुरू हो जाता है। <clears throat> ठीक है, पद ग्रहण करने की तारीख से पांच वर्ष तक भारत के राष्ट्रपति पद को धारण करते हैं। हालांकि अगर बीच में किसी को नहीं जम रहा है, यदि कोई छोड़ना चाहता है पद को, तो बीच में भी पद छोड़ने का प्रावधान है, बीच में भी आप त्यागपत्र दे सकते हो। और ये बहुत सारी एग्जाम का क्वेश्चन बनता है कि भारत के राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको देते हैं। तो भारत के राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र, क्योंकि उनसे बड़ा तो कोई है ही नहीं, सोचने वाली बात है, पहले नंबर का व्यक्ति किसको देगा अपना त्यागपत्र, क्योंकि वो तो सबसे बड़ा है। तो इसीलिए भारत के राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र दूसरे नंबर के व्यक्ति को देते हैं, जो कि है वाइस प्रेसिडेंट, उपराष्ट्रपति। अब राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देते हैं और उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देते हैं। इस बात में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। शपथ का ध्यान रखना, शपथ उनको उपराष्ट्रपति नहीं दिलाते हैं, ये मैंने कल भी बताया था। शपथ दिलाते हैं भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, जो भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं, शपथ दिलाने वाले व्यक्ति अलग हैं और त्यागपत्र लेने वाले व्यक्ति यहाँ अलग हैं। इसके अलावा उन्हें पांच साल पहले, पांच साल पूरा होने के पहले भी पद से हटाया जा सकता है। इस प्रक्रिया को महाभियोग कहा गया है हमारे संविधान में। एक बात बहुत ध्यान से सुनिएगा, आमतौर पर कई सारी किताबों में, कई सारी जगहों पर आपको एक बहुत कॉमन सी मिस्टेक दिखाई देगी, और वो कॉमन सी मिस्टेक जानते हैं क्या है? कॉमन सी मिस्टेक ये है कि बहुत सारी किताबों में ये लिखा है कि राष्ट्रपति को महाभियोग के द्वारा हटाया जाता है, ये सही, पर उनमें यह भी लिखा होता है कि सुप्रीम कोर्ट के जज को महाभियोग चला के हटाया जाता है, हाई कोर्ट के जज को महाभियोग के द्वारा हटाया जाता है, नियंत्रक महालेखा परीक्षक को, सीएजी को, कैग को भी महाभियोग से हटाया जाता है, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त को महाभियोग के द्वारा हटाया जाता है। तो इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, महाभियोग की प्रक्रिया संविधान सिर्फ भारत के राष्ट्रपति के लिए बोलता है। मतलब अगर कहीं जजों के लिए महाभियोग शब्द लिखा है, सीएजी के लिखा है, वो गलत है, ठीक है। आप संविधान का ओरिजिनल देखेंगे जो, तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि महाभियोग शब्द नहीं है। वो तो क्या होता है ना कि थोड़ी बहुत प्रक्रिया सेम है, राष्ट्रपति को भी संसद के द्वारा हटाया जाता है और हमारे जजों को भी संसद हटाती है, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट या सीएजी को भी संसद हटाती है, तो इसलिए लोग उनके लिए भी महाभियोग का प्रयोग कर देते हैं। आगे समझ में, अकॉर्डिंग टू इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारत के संविधान के अनुसार इंपीचमेंट ये सिर्फ राष्ट्रपति पर होता है, जजेस का रिमूवल होता है। क्या होता है? सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के जजों का रिमूवल, उन्हें पद से हटाया जाता है, उसके लिए महाभियोग शब्द का प्रयोग है किताबों में, मुझे पता है, बट वो सही नहीं है। आया समझ में कि नहीं आया? क्लियर हुआ? <coughs> तो महाभियोग शब्द कहीं भी आप पढ़े तुरंत बोलिए उनको कि ये गलत है। सिर्फ भारत के राष्ट्रपति को ही महाभियोग के द्वारा हटाया जाता है, उपराष्ट्रपति, सुप्रीम कोर्ट के, हाई कोर्ट के, सीएजी, कोई को भी आप महाभियोग से नहीं हटाते हैं। उनकी प्रक्रिया महाभियोग की प्रक्रिया नहीं कही जा सकती, सीधी बात। चलिए अब हम लोग बात करें आगे। जब तक उसका उत्तराधिकारी पद ग्रहण नहीं कर लेता तो राष्ट्रपति पांच साल के बाद भी अपने पद पर बना रह सकता है। अब कई लोगों को यहां भी एक चीज क्लियर करनी है कि अब राष्ट्रपति के पांच साल पूरे हो गए, उसके बाद नया राष्ट्रपति पद धारण करेगा, उस बीच में कौन रहेगा? कई लोग बोलते हैं उपराष्ट्रपति काम करेगा, ऐसे में नहीं करता।
जब तक नए राष्ट्रपति पद ग्रहण नहीं कर लेते तब तक पुनः पुराने राष्ट्रपति पांच साल के बाद भी पद पर बने रहते हैं। इसीलिए नए राष्ट्रपति का चुनाव पुराने राष्ट्रपति के पांच साल पूरा होने के पहले ही कर लिया जाता है। इन एनी केस चुनाव नहीं हो पाया पांच साल के पहले, तो फिर वो पांच साल के बाद जब तक पद पर रहेंगे जब तक उनका उत्तराधिकारी नहीं आ जाता। <clears throat> ओके, आ गया समझ में? वह इस पद पर पुनः निर्वाचित हो सकता है, मतलब कितनी भी बार एक व्यक्ति भारत में कितनी बार राष्ट्रपति बन सकता है, तो इसका आंसर है अनंत बार। पांच बार, दस बार, दो बार, चार बार। जैसे रा, राजेंद्र प्रसाद साहब अकेले राष्ट्रपति हैं जो दो बार बने, लेकिन प्रावधान की कोई सीमा नहीं है। अमेरिका में ऐसा नहीं होता है। अमेरिका में एक व्यक्ति दो बार राष्ट्रपति बन सकता है, तीसरी बार बन ही नहीं सकता। अमेरिका के राष्ट्रपति का कार्यकाल जो होता है वो होता है चार साल, ठीक है, चार साल होता है, और भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल पांच साल होता है। अब अमेरिका में अधिकतम कोई व्यक्ति आठ साल तक राष्ट्रपति रह सकता है, दो बार चुना जा सकता है। भारत में राष्ट्रपति जितनी बार आप चाहो बन सकता है व्यक्ति, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। राष्ट्रपति पर संविधान का उल्लंघन, अब देखो महाभियोग पर आ गए हम लोग। इंपीचमेंट की प्रक्रिया को थोड़ा ध्यान से समझो, इसे अर्धन्यायिक प्रक्रिया कहा जाता है। अब हम बात कर रहे थे भारत के राष्ट्रपति को अगर मान लीजिए हटाना हो, कई बार होता है ना कि इंसान इंसान से गलतियां होती है, यदि कोई राष्ट्रपति ऐसी कोई गलती कर दे जो संविधान के खिलाफ हो, या कोई राष्ट्रपति हमारे संविधान का उल्लंघन करे, अतिक्रमण करे, तो उसे हटाना ही पड़ेगा। कल मैंने आपसे एक बात बताई थी, कल मैंने आपको एक बात बताई थी और वो ये बात ध्यान से समझना, भारत के राष्ट्रपति शपथ लेते हैं कि वो संविधान का संरक्षण करेंगे, प्रतिरक्षण करेंगे, परिरक्षण करेंगे। और अगर मान लीजिए जिस व्यक्ति से आप उम्मीद करते हो कि ये संविधान की रक्षा करेगा और वही संविधान के खिलाफ काम करे तो, तो भारत के राष्ट्रपति को हटाने का एकमात्र आधार यही है कि अगर वो संविधान का अतिक्रमण करे, उल्लंघन करे, उसके खिलाफ काम करे, तो आप उन्हें हटा सकते हो। इसका मैं एग्जाम्पल आपको दे देता हूं तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। इसका मतलब सीधा से ये कि राष्ट्रपति ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे जिसकी उम्मीद संविधान उनसे नहीं करता है। जैसे अनुच्छेद चौहत्तर, आर्टिकल 74 कहता है कि भारत के राष्ट्रपति मन से कोई काम नहीं करेंगे, जो भी काम वो करेंगे मंत्री परिषद की सलाह पर करेंगे, केंद्रीय मंत्री परिषद की सलाह पर। अब मान लीजिए कि कोई राष्ट्रपति मंत्री परिषद की सलाह को मानने से मना कर दे, मतलब हो जाता है ना कई बार कि व्यक्ति के दिमाग में चीजें आ जाती हैं। तो उन्होंने बोला कि मुझे नहीं मानना, मंत्रिपरिषद ने कहा कि ये कर लो, उन्होंने कहा नहीं मानना, मैं राष्ट्रपति हूं ना, पहले मैं आऊंगा, मैं बड़ा हूं सबसे, नहीं मानना तुम्हारी बात। ये माना जाएगा कि राष्ट्रपति ने संविधान का अतिक्रमण किया है, उल्लंघन किया है। इस चीज की उम्मीद आपसे नहीं की जाती। तो यदि आप ऐसा कुछ करते हैं तो आपको क्या किया जा सकता है, आपको पद से हटाया जा सकता है। महाभियोग की प्रक्रिया चलाने का ये आ, ये क्या है, ये आधार हो जाएगा। <clears throat> अगर आप अमेरिका से तुलना करें, अमेरिका के राष्ट्रपति डी रूजवेल्ट चार बार राष्ट्रपति बने थे, ये बाद में हुआ है प्रावधान, पहले थोड़े ना था। पहले अमेरिका में ऐसा कोई प्रावधान नहीं था, ये तो बाद में ऐसा किया गया है कि दो बार से ज्यादा टर्म फिक्स कर दिया, दो बार से ज्यादा कोई बन ना सके। फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट, आपको पता है कि आप जिनकी बात कर रहे हैं, मुझे पता है, और उन्हें उनकी हत्या भी हुई थी, आपको पता होगा, और बाद में ये प्रावधान कर दिया गया कि दो बार से ज्यादा कोई व्यक्ति राष्ट्रपति अमेरिका में नहीं बन सकता। ठीक है, तो मैं आपसे ये बोल रहा था कि अगर मान लीजिए राष्ट्रपति ने मंत्रिपरिषद की बात मानने से मना कर दिया तो महाभियोग की प्रक्रिया लगाने का एक आधार है। अब यहाँ एक बात ध्यान से समझना, अमेरिका के राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया भी महाभियोग है, भारत के राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया भी महाभियोग है, लेकिन अंतर है। अंतर क्या है? अंतर यह है कि भारत में राष्ट्रपति को सिर्फ एक आधार है हटाने का, संविधान का उल्लंघन, जबकि अमेरिका में राष्ट्रपति को हटाने के कई आधार है। यहां तक कि राष्ट्रपति भ्रष्टाचार करे, पद का दुरुपयोग करे, कुछ भी ऐसा करता है गलत जो है, तो वो राष्ट्रपति को हटा सकते हैं, पर हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। दूसरी बात यह है कि अगर आप में से किसी व्यक्ति को ये समझना है कि संविधान का उल्लंघन का मतलब क्या है, तो इसको हमारा संविधान डिफाइन नहीं करता। हमारे संविधान में संविधान का उल्लंघन शब्द का एक्सप्लेनेशन नहीं मिलेगा आपको। इसका मतलब माना जाता है ऐसा कोई भी काम नहीं करना जिसकी परमिशन आपको कॉन्स्टिट्यूशन नहीं देता है। ठीक है, आगे समझ में? महाभियोग के आरोप संसद के किसी भी सदन में शुरू किए जा सकते हैं। अब ये ध्यान रखना, अमेरिका में ऐसा नहीं होता। अमेरिका में राष्ट्रपति पर महाभियोग निचले सदन से शुरू होता है और फिर उच्च सदन में जाता है। भारत में आप राष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव राज्यसभा में भी ला सकते हो, लोकसभा में भी ला सकते हो। मतलब महाभियोग की प्रक्रिया को शुरू करने का पेटेंट किसी एक सदन के पास नहीं है, कोई भी कर सकता है। किसी दिन राज्यसभा को लगे तो वो शुरू कर दे या लोकसभा को लगे तो वो भी कर सकता है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं।
फिर अब क्या होगा, आगे देखो। सबसे पहले महाभियोग के बारे में यह समझो कि उसमें आपको एक आधार चाहिए, संविधान का अतिक्रमण या उल्लंघन। उसके बाद किसी भी सदन में आप इसको शुरू कर सकते हो, पर इसकी दो शर्तें हैं। किसी भी सदन में राष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग शुरू करने की दो शर्तें होती हैं। पहली, कम से कम चौदह दिन का नोटिस राष्ट्रपति को दे दिया गया हो, मतलब शुरू करने के पहले कि हम आपको हटाने जा रहे हैं, हम आपके खिलाफ महाभियोग ला रहे हैं, फोर्टीन डेज, चौदह दिन पहले ही उनको सूचना देनी पड़ेगी ताकि वो अपने आप को बचाने की पूरी कोशिश कर पाए। दूसरा, जिस सदन में आपको लाना है प्रस्ताव, अब प्रस्ताव मैंने आपसे कहा कि राज्यसभा में भी लाया जा सकता है, प्रस्ताव लोकसभा में भी लाया जा सकता है, लेकिन आप जिस भी सदन में लाएंगे उसकी जितने सदस्य हैं कुल, उसके एक बटा चार, पच्चीस परसेंट, एक चौथाई का मतलब होता है पच्चीस प्रतिशत सदस्य उस प्रस्ताव को या महाभियोग चलाने के पक्ष में होना चाहिए। कितने? कम से कम 25 प्रतिशत सदस्य, एक चौथाई सदस्य उस सदन के महाभियोग लगाने के, चलाने के पक्ष में होना चाहिए कि हाँ हम चाहते हैं। उन्होंने हस्ताक्षर कर दिए हैं और नोटिस दे दिया है पीठासीन अधिकारी को, जो भी होगा राज्यसभा लोकसभा का, वो उस पीठासीन अधिकारी को क्या करेंगे, वो उसको नोटिस देंगे हस्ताक्षर करके बकायदा कि ये लीजिए 25 परसेंट लोग कम से कम तैयार हैं महाभियोग लगाने के लिए, तो महाभियोग राष्ट्रपति के ऊपर शुरू किया जाए। अब महाभियोग की प्रक्रिया यहां से शुरू हो जाती है। 25 परसेंट मतलब लोकसभा के पांच का 25 परसेंट या राज्यसभा का 245 का 25 परसेंट। छोटे मोटे आदमी को हटा रहे हो क्या? <clears throat> भारत के राष्ट्रपति को हटा रहे हो, भारत के सबसे बड़े व्यक्ति को हटा रहे हो, तो कम से कम इतने लोग तो तैयार होने चाहिए लाने के लिए प्रस्ताव। किसी दिन चार एरे गहरे सांसद उठ के आ गए कि हमें राष्ट्रपति जी का चेहरा पसंद नहीं आ रहा है, हटाओ इनको, तो क्या ऐसे हटा देंगे या ऐसे हटाने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी? उनकी इंसल्ट, उनकी बेइज्जती ऐसे तो नहीं हो सकती। सॉलिड रीजन होना चाहिए और कम से कम 25 परसेंट लोग होना चाहिए आपके पास। महाभियोग का प्रस्ताव, अब मान लीजिए जिस सदन में प्रस्ताव लाया जाएगा, किसी भी सदन में लाया जा सकता है, और जिस सदन में प्रस्ताव लाया जाएगा <clears throat> तो क्या होगा, तो सबसे पहले तो उस सदन में बहस होगी, चर्चा होती है, बातचीत होगी कि भैया क्या प्रॉब्लम हो गई आप लोगों को। फिर उन पर आरोप लगाए जाते हैं कि इनके इनके ऊपर ये आरोप है। उसमें राष्ट्रपति को पूरा अधिकार है अपनी रक्षा का, वो सब करवा सकते हैं या किसी दूसरे से भी करवा सकते हैं।
अब उस सदन को क्या करना पड़ेगा, फाइनली ये तय करना है कि हम महाभियोग को पारित कर रहे हैं कि नहीं, तो वो प्रस्ताव उस सदन की कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई से पारित होगा। जितने उस सदन में सदस्य हैं उस सदन के दो तिहाई, जैसे मैं आपको बताऊं, लोकसभा में अगर पारित करना हो तो पांच सौ तैंतालीस का दो तिहाई कितना होता है, हो जाएगा तीन सौ तिरसठ। लगभग तीन सौ तिरसठ लोग, ये फिक्स है, कम से कम कम से कम लोकसभा में आपको तीन सौ तिरसठ सदस्यों का सहमति चाहिए प्रस्ताव के पक्ष में, वरना ये लोकसभा से पास नहीं होगा। दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ, साढ़े तीन सौ पर भी पास नहीं होगा। अब यहां मैं आपको एक बात बता दूं, भारत के संविधान को पूरा टटोल लेना, ये वाला बहुमत कहीं भी नहीं है। जिस बहुमत से भारत के राष्ट्रपति को हटाया जाता है, ये बहुमत संविधान में कहीं लागू नहीं होता, कहीं काम में नहीं आएगा। और जजों को हटाने का विशेष बहुमत अलग है, संविधान में संशोधन करने का अलग है, आपातकाल को परमिशन देने वाला अलग है, राज्यसभा दो सौ उनचास से तीन सौ बारह से जो अपने विशेष अधिकारों का प्रयोग करती है वो भी अलग है। इस बहुमत को आप इस संविधान में यहां इकसठ के अलावा और कहीं भी नहीं देखोगे, ये बात ध्यान रखना। कुल सदस्य संख्या का दो तिहाई, टोटल का दो तिहाई कहीं नहीं मिलेगा आपको, तो ये पारित हो जाएगा। अब जैसे ही ये एक सदन से, जो भी लोकसभा राज्यसभा जो भी है वहां से पारित होगा, अब ये दूसरे सदन में जाएगा। अब मालूम है दूसरा सदन क्या करेगा इसके बाद, कि जब पहला सदन पारित कर दे और दूसरे सदन में जब ये जाता है तो वहां एक जांच समिति का गठन होता है, और ये तब हो रहा है जब पहला सदन दो तिहाई से पारित कर चुका है। अब दूसरा सदन में ये भेजा जाता है और दूसरा सदन इनके ऊपर लगे आरोपों की इन्वेस्टिगेशन के लिए, जांच के लिए एक जांच समिति का गठन करेगा। इस जांच समिति में न्यायाधीश होते हैं डेफिनेटली, स्वाभाविक सी बात है, और ये जांच समिति भारत के राष्ट्रपति पर लगे हुए आरोपों की जांच करती है कि क्या वाकई में उन्होंने संविधान का उल्लंघन किया है या खाली बेबुनियाद आरोप उनके ऊपर लगाए जा रहे हैं। इसीलिए मैंने आपसे कहा था इसको अर्ध न्यायिक प्रक्रिया कहते हैं। जैसे आपको पता है ना न्यायिक न्यायिक प्रक्रिया क्या होती है, किसी के ऊपर आरोप लगा के जज के सामने पेश किया, जज कहेगा कि सबूत लाओ, जांच करो, पुलिस जांच करेगी, पुलिस रिपोर्ट बनाएगी, रिपोर्ट देगी जज को, फिर जज दंड देगा। ये न्यायिक प्रक्रिया है। ये अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है। यहां पर एक समिति बनेगी जो जांच करेगी आरोपों की, आरोपों की जांच के बाद रिपोर्ट देगी, फिर राष्ट्रपति को हटाया जाता है। ये अर्ध, क्योंकि दंड नहीं मिलेगा, यहां राष्ट्रपति को कोई दंड नहीं दिया जाता है, इसलिए ये अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है।
क्या होगा? पद से हट, कई सारे बच्चे पूछते हैं क्वेश्चन, हमें सर समझ में नहीं आता कि भारत के राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया को अर्ध न्यायिक प्रक्रिया क्यों किया कहा जाता है। भैया यहां पर यह तय हो रहा है कि राष्ट्रपति गुनहगार है कि नहीं है, बाकायदा जांच हो रही है, प्रस्ताव पास हो रहा है, उन्हें हटाया जा रहा है, इसलिए अर्ध न्यायिक प्रक्रिया। आ गया समझ में? महाभियोग की प्रक्रिया को क्यों कहा जाता है अर्ध न्यायिक प्रक्रिया? इस क्वेश्चन को बहुत बच्चे नहीं जानते, बस वो रट्टा मार लेते हैं। हाँ, भारत के राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया एक अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है, इसलिए अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है। अभी मैं आपको बहुत कुछ बताऊंगा इसमें, डोंट वरी। जब मैंने आपसे कहा कि कुल सदस्य, देखो शब्दों से समझने की कोशिश करो, मैंने कहा कि उस सदन की कुल सदस्य संख्या, अब कुल में तो निर्वाचित मनोनीत दोनों आते हैं ना, तो आपको इसी से समझ में आ जाएगा कि राष्ट्रपति को हटाने के प्रस्ताव पर निर्वाचित सदस्य भी वोट देते हैं, मनोनीत भी देते हैं। कल हमने एक बात डिस्कस की थी कि राष्ट्रपति को चुनने में मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते, सिर्फ निर्वाचित। हटाने में निर्वाचित भी मनोनीत भी, मतलब संसद के दोनों सदनों के कुल सदस्य कितने हैं? पांच सौ तैंतालीस, दो सौ पैंतालीस को जोड़ लो, 788, ये 788 सदस्य सारे के सारे भारत के राष्ट्रपति को हटाने के इस पूरी प्रक्रिया में भागीदार हैं, हिस्सेदार हैं। वो अलग बात है कि मैंने राष्ट्रपति को चुनते समय वोट नहीं डाला था, लेकिन अब मैं वोट डालूंगा हटाते समय। तो चुनते कितने हैं? चुनते 776 हैं, हटाने की प्रक्रिया में 788 है, ध्यान रखना इस बात। अब हमने देखा कि जांच समिति भी बन गई, और जांच समिति बन गई तो क्या हुआ? राष्ट्रपति को अधिकार है कि वो उसके सामने उपस्थित हो, अपना पक्ष रखें या रखवाएं। वो चाहे तो किसी वकील से या किसी दूसरे व्यक्ति से अपना पक्ष की मैंने जो किया है, भाई सफाई तो देनी पड़ेगी कि मैंने संविधान का कोई उल्लंघन अतिक्रमण नहीं किया है, जो कुछ भी मैंने किया है वो किन परिस्थितियों में किया या क्या कारण था मेरा ऐसा करने का, वो अपनी बात रखेंगे। अगर दूसरा सदन इन आरोपों को सही पाता है, जांच समिति ने कहा कि ये सही है, आरोप सही है। अब मान लीजिए क्वेश्चन है कि अगर जांच समिति ने मना कर दिया, ठीक है, यदि जांच समिति ने कहा कि नहीं आरोप गलत है, बेबुनियाद है, राष्ट्रपति बेचारे निर्दोष है, ऐसा कुछ नहीं किया, तो ये प्रस्ताव खत्म हो जाएगा, वहीं खत्म हो जाएगा। अगर आरोप सही साबित हुए तो दूसरा सदन भी प्रस्ताव को पारित करेगा। कैसे? वैसे ही, उपस्थित और मत देने वाले नहीं, कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई।
अपनी फुल स्ट्रेंथ दो तिहाई कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई बहुमत से पारित करेगा और जिस प्रस्ताव जिस समय जैसे ही दूसरे सदन ने पारित किया कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई से, तो उसी समय भारत के राष्ट्रपति पद से हट जाएंगे। कोई आदेश जारी नहीं होगा, माना जाएगा कि राष्ट्रपति का पद उसी समय खाली हो गया है, उसी समय रिक्त हो गया है। और अब अब काम शुरू होता है उपराष्ट्रपति का। उपराष्ट्रपति तुरंत राष्ट्रपति के रूप में चार्ज लेंगे, एक्टिंग प्रेसिडेंट की तरह काम करेंगे और जब तक काम करेंगे जब तक कि कोई नया राष्ट्रपति नहीं चुन लिया जाता। छह महीने का आमतौर पर समय होता है। अब यहां तक आप समझ गए, तो आपको यहां दो चार चीजें बस एक छोटी सी आपके जिज्ञासाओं के लिए मैं क्लियर कर देता हूं। कई बार बच्चों के दिमाग में ऐसी जिज्ञासाएं यहां से पैदा हो जाती है। क्या क्या है? नंबर एक, सर आपने कहा कि हमें लोकसभा में तीन लोग कम से कम चाहिए, ठीक है, आपने ऐसा कहा। अब मान लेते हैं कि लोकसभा में 360 लोग आए हैं, मान लेते हैं कि 360 तो केवल आए हैं, बाकी लोग एब्सेंट है, वो आए ही नहीं, उपस्थित ही नहीं है। वैसे भी आपको पता है कि हमारी संसद आधी बार तो खाली रहती है, आधे लोग तो आते ही नहीं है। अब मान लो कि सर आए 360 है तो क्या होगा? क्या मतदान होगा? क्या वोटिंग होगी? नहीं होगी, क्योंकि अगर सारे लोग भी पक्ष में हो जाएं तो भी तीन के आंकड़े से आप तीन कम हो तो राष्ट्रपति पद से नहीं हटाए जा सकते। भैया आपको तीन का तो समर्थन कम से कम चाहिए लोकसभा में, आए ही नहीं इतने लोग तो क्या करें, खत्म बात, वहीं खत्म। अगर राज्यसभा में देखें तो वहां भी आपको एक लोग चाहिए, राज्यसभा में कम से कम एक लोग चाहिए 245 में से। अब अगर इतने लोगों ने पक्ष में मतदान दिया तो बात बनेगी, नहीं तो नहीं बनेगी। चलो ये हो गई भारत के राष्ट्रपति को हटाने की पूरी प्रक्रिया। एक बार दो मिनट के अंदर फटाफट इसका क्विक रिवीजन करते हैं, ठीक है, और जल्दी से इसको समझने की कोशिश करते हैं। फिर उसके बाद मैं आपको ये बताऊंगा नहीं, जिसको भी नहीं समझ में आया हो, कहीं अटक गया हो, कहीं रुक गया हो, तो मैं एक बार और दो मिनट के लिए बता देता हूं, फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। जल्दी से सबसे पहले क्या होगा, राष्ट्रपति को हटाने का जो प्रक्रिया हमारा है, अनुच्छेद इकसठ महाभियोग की बात करता है। इस प्रक्रिया का नाम महाभियोग है जिससे राष्ट्रपति को हटाया जाता है। हटाने का आधार होगा एक, वो है संविधान का अतिक्रमण, उल्लंघन भी कह सकते हो, वायोलेशन भी कह सकते हो। आधार के बाद क्या होता है, आधार के बाद आप देखोगे कि दो शर्तें होती है।
पहली शर्त कि राष्ट्रपति को चौदह दिन पहले नोटिस देना पड़ेगा। दूसरी शर्त, आप जिस भी सदन में प्रस्ताव लाना चाहो उसके 25 परसेंट, एक चौथाई सदस्य राजी होने चाहिए कि हाँ हम चाहते हैं कि प्रस्ताव लाया जाए। हस्ताक्षर करेंगे, उस पीठासीन अधिकारी को लोकसभा का अध्यक्ष या राज्यसभा का सभापति जो भी है उसको देंगे। प्रस्ताव स्वीकार हो गया तो प्रस्ताव स्वीकार होने के बाद क्या होगा? प्रस्ताव स्वीकार होने के बाद वो भारत के राष्ट्रपति की महाभियोग की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। उस सदन में बहस होगी, चर्चा होगी और फाइनली वो सदन अपने कुल सदस्यों की संख्या के दो तिहाई बहुमत से पारित करेगा। जैसे ही पारित हो जाएगा वो अगले सदन में जाएगा और अगला सदन सबसे पहले एक जांच समिति का गठन करेगा। अब ये इसलिए सबसे ज्यादा जरूरी क्योंकि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के जज के मामले में, सीएजी के मामले में पहला सदन जांच समिति का गठन करता है जहां प्रस्ताव आता है। राष्ट्रपति के मामले में दूसरा सदन जांच समिति का गठन करता है। अब जांच समिति का गठन होगा, आरोपों की जांच होगी, रिपोर्ट आएगी। अगर सब कुछ सही रहा तो वो सदन भी अपनी कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई से प्रस्ताव पारित करेगा और जैसे ही दोनों सदन से पारित हो जाएगा उसी समय भारत के राष्ट्रपति पद से हट जाएंगे। ठीक है, आ गया समझ में? ये मैंने आपको फाइनली एक बार और बता दिया कि महाभियोग प्रक्रिया कैसे चलती है, कैसे आगे बढ़ती है। अब ये बताने की तो कतई जरूरत नहीं है कि इनमें से कहीं भी अगर अटका मामला कहीं भी, तो ये प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकती कभी भी। अगर एक चौथाई सदस्य नहीं हुए, यदि आपने चौदह दिन का नोटिस नहीं दिया, यदि आप जिस सदन में प्रस्ताव लाए उसमें दो तिहाई बहुमत नहीं मिला, या जांच समिति ने आरोप गलत पाए, या दूसरे सदन ने पारित नहीं किया, कहीं भी मामला अटका तो महाभियोग की प्रक्रिया कभी पूरी नहीं होगी। Is that clear? चलिए, ये क्या है? ये हो गया भारत के राष्ट्रपति को हटाने का महाभियोग। आर्टिकल 18(2, देखो आर्टिकल 18(2 भी भारतीय नागरिकों के लिए ही माना जाता है और वो इसलिए माना जाता है क्योंकि ये सिर्फ भारत के नागरिकों पर लागू होता है। भारत का कोई भी नागरिक किसी विदेशी राष्ट्र से कोई उपाधि ग्रहण नहीं कर सकता और ये सिर्फ नागरिकों के लिए। आप, मैं, हम जो भी भारत के नागरिक हैं, ये किसी विदेशी राष्ट्र से, देश से कोई उपाधि, टाइटल नहीं ले सकते। इस बात की हमें परमिशन ही नहीं है। तो ये 18(2 में लिखा है और इसलिए बोला जाता है कि 18(2 सिर्फ भारत के नागरिकों के लिए, क्योंकि विदेशियों को मना नहीं है। कोई विदेशी जो भारत में रह रहा है वो राष्ट्रपति की परमिशन से उपाधियां ले सकता है बाहर से।
चलो अब ये हो गया आपका भारत के राष्ट्रपति को उसी समय पद से हटना पड़ेगा। आपको एक बात बताऊं मैं, इसकी एक और खास बात यह कि जब ये प्रस्ताव पारित होता है तो राष्ट्रपति को हटाने का आदेश जारी नहीं होता है। कौन करेगा? है कोई उनसे बड़ा जो आदेश जारी कर दे? अगर जज होगा ना तो जज के मामले में तो राष्ट्रपति का आदेश आता है कि इस जज को आज हटाया जा रहा है, पर राष्ट्रपति के मामले में कोई आदेश जारी नहीं होता है। अब ये तो हमने महाभियोग पूरा पढ़ लिया है, महाभियोग प्रक्रिया। तो संसद की ये प्रक्रिया एक अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है और इस शब्द को अब आपको समझाने की जरूरत नहीं है। अगली बार किताब में या कहीं पढ़ोगे कि भारत के राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया एक अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है, तो आपके भेजे में पहले से ये बात क्लियर होगी कि इसे अर्ध न्यायिक प्रक्रिया क्यों कहते हैं। Is that clear? नहीं, आज तक भारत के पहली बात तो एक, एक बात तो माननी पड़ेगी, हमारे सारे राष्ट्रपति जो हैं उन्होंने अभी तक इस पद की गरिमा का पूरा ख्याल रखा है, पूरा ध्यान रखा है। कभी किसी ने ऐसा कोई काम नहीं किया भारत में राष्ट्रपति ने जो संविधान का उल्लंघन हो या अतिक्रमण हो। हर राष्ट्रपति ने इस संविधान के अंदर में दायरे में रहकर ही काम किया। तो पहली बात तो हटाने की जरूरत ही नहीं पड़ी, कोई प्रस्ताव आया ही नहीं, तो इसलिए आज तक कोई राष्ट्रपति पद से हटा ही नहीं। और अमेरिका में तो ट्रंप ट्रंप अमेरिका के इतिहास में पहले ऐसे राष्ट्रपति बन गए जिन्हें हटाने के लिए दो बार महाभियोग आया। आप समझ रहे हैं, दो बार महाभियोग अकेले एक ही कार्यकाल में किसी राष्ट्रपति के खिलाफ कभी नहीं आए। लेकिन अमेरिका के राष्ट्रपति के बारे में ये चीज आपको पता होगी, जग जाहिर है कि उस व्यक्ति के खिलाफ दो बार महाभियोग का प्रस्ताव आ गया, एक ही राष्ट्रपति। और उससे पहले भी महाभियोग अमेरिका में राष्ट्रपतियों पर लगाए जाते रहे। अब यहां दो बात आपको ध्यान देनी है महाभियोग की प्रक्रिया में, बहुत ध्यान से समझना। पहली बात के दोनों सदनों के जो मनोनीत सदस्य हैं, दोनों में सिर्फ अब राज्यसभा ही बचा है, तो मनोनीत सदस्य भी राष्ट्रपति के महाभियोग में भाग ले सकते हैं। जिन लोगों ने चुनाव में भाग नहीं लिया था, प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप प्लेलिस्ट पूरी मिल जाएगी आप, ठीक है। लाया गया था, हटाया थोड़ी गया था, हट नहीं पाए थे ट्रंप, लेकिन लाया गया था, पारित नहीं हुआ था। तो राष्ट्रपति को हटाने में मनोनीत सदस्य भी भाग लेते हैं और नामांकित सदस्य जो है वो और निर्वाचित दोनों, चुनने में ऐसा नहीं था। दूसरी बात आपको ध्यान रखनी है कि जो विधानसभाओं के जो सदस्य हैं, पिछली बार हमने पढ़ा कि हमारे राष्ट्रपति को चुनने में विधायक भी भाग लेते हैं, हटाने में विधानसभा के किसी सदस्य का कोई रोल नहीं है।
ठीक है, दो बात ध्यान रखनी, चुनाव में और महाभियोग में दो अंतर है कि चुनाव में सिर्फ निर्वाचित सदस्य होते हैं, मनोनीत नहीं, हटाने में दोनों होते हैं। और चुनाव में विधायक भी होते हैं, राज्यों की विधानसभा के सदस्य भी होते हैं, हटाने में सिर्फ संसद के सदस्य होते हैं। ठीक है, तो वो लोग जिन्होंने चुनने में भाग लिया था विधायक, वो इस भाग में भाग नहीं लेते हैं। ठीक है, अभी तक किसी भी राष्ट्रपति पर महाभियोग नहीं चलाया गया है, हटाने की बात तो दूर है, पारित होने की बात दूर है, अभी तक किसी राष्ट्रपति पर हमने कोई महाभियोग चलाया भी नहीं। चलो, अब राष्ट्रपति के पद में हमने देखा कि महाभियोग क्या होता है और कैसे हटाया जाता है। मैं दोबारा कह रहा हूं कि राष्ट्रपति के अलावा कहीं भी किसी के लिए महाभियोग का कोई प्रयोग हमारे संविधान में नहीं है। अब भारत के राष्ट्रपति का पद कितने तरीके से खाली हो सकता है ये देख लें, और उसके बाद हम बात करेंगे शक्तियों के बारे में। अभी तो मुझे पता है कि आपको भारत के राष्ट्रपति की शक्तियों में बड़ा इंटरेस्ट होगा कि आखिर क्या-क्या पावर्स हैं भारत के राष्ट्रपति के पास। भाई इतने शक्तिशाली आदमी है, है ना, तो क्या-क्या शक्तियां हैं। तो पद खाली हो सकता है पांच तरीके से। पहला, पांच साल का कार्यकाल पूरा हो जाए, ये स्वाभाविक सी बात है, और उनका जो है पद खाली हो जाएगा। दूसरा, वो त्याग पत्र दे दें उपराष्ट्रपति को। तीसरा, जो अभी मैंने देखा, आपने देखा, महाभियोग की प्रक्रिया चलाई जाए और हटा दिया जाए। चौथा, पद पर मृत्यु हो जाए। अब पद पर मृत्यु मैंने आपको कहा है कि दो हमारे राष्ट्रपतियों की हुई है, और नाम कल हमने देखे थे कौन कौन से, डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब पहले और दूसरे फखरुद्दीन अली अहमद साहब। पद पर मृत्यु होने पर भी पद खाली हो जाएगा, या फिर अन्यथा जैसे यदि वह पद ग्रहण करने के योग्य न हो या उनका निर्वाचन बाद में सुप्रीम कोर्ट अयोग्य घोषित कर दे, अवैध घोषित कर दे, तो ये पांच तरीके हैं, आपको ये पता होना चाहिए। आपसे प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है कि भारत के राष्ट्रपति का पद कितने तरीके से खाली हो सकता है, कितने तरीके से रिक्त हो सकता है। पांच तरीके हैं। अब पद रिक्त हो जाए या कार्यकाल समाप्त हो जाए तो उस पद को भरने के लिए देखो, कार्यकाल पूर्ण होने से पहले ही नया चुनाव कराना चाहिए। अगर नए राष्ट्रपति के चुनाव में किसी कारण कोई देरी हो तो वर्तमान राष्ट्रपति पद पर बने रहते हैं पांच साल के बाद भी, जब तक कि नया राष्ट्रपति चुन नहीं लिया जाता। इस स्थिति में उपराष्ट्रपति को कार्यवाहक राष्ट्रपति की तरह काम करने का कोई अधिकार नहीं होता। जो हमारे दिमाग में होता है ना कि आमतौर पर पद खाली होते से उपराष्ट्रपति आ जाएगा, वो हर परिस्थिति में नहीं होता है। अगर मान लीजिए पांच साल पूरे हो चुके हैं तो भी राष्ट्रपति पद पर रहेंगे जब तक नया राष्ट्रपति नहीं आता। ऐसी स्थिति में उपराष्ट्रपति एक्टिंग प्रेसिडेंट की तरह काम नहीं करेंगे।
अगर मान लीजिए कि मृत्यु हो गई पद पर, अब मृत्यु तो कह के नहीं आती ना, वही किसी व्यक्ति की मृत्यु उसको पहले ही पता चल जाए कि अब मेरी मृत्यु होने वाली है, या पहले ही बोल दे कि छह महीने वाले बा, बाद जो है राष्ट्रपति मरने वाले हैं, जल्दी से नया जो है राष्ट्रपति चुन लो, तो मृत्यु तो आपको समय देगी नहीं। अगर मृत्यु हो जाए, वो त्याग पत्र दे दे या उन्हें हटा दिया जाए, तो फिर आपको पता है कि छह महीने के अंदर अंदर, छह महीने का समय होता है, छह महीने के अंदर अंदर आपको नए राष्ट्रपति को चुनना पड़ता है। यहाँ एक बहुत बड़ा अंतर है, मैं आपको बताऊं, अमेरिका और भारत में एक बड़ा अंतर यहाँ आपको मिलेगा। अमेरिका में यह होता है कि राष्ट्रपति का कार्यकाल चार साल का होता है। इस बीच अगर राष्ट्रपति का पद खाली हुआ किसी भी समय, तो जो उपराष्ट्रपति है वो बचे हुए कार्यकाल तक पद पर रहेगा, मतलब वो बचे हुए कार्यकाल तक राष्ट्रपति है। समझाऊं इसको ध्यान से, ही आ गया समझ में? समझ में आ गया है? समझाऊं? देखो, मान लो कि अमेरिका में कोई व्यक्ति 2021 में राष्ट्रपति चुना गया, मान लेते हैं, और 2022 में उसकी मृत्यु हो गई। आप ये मत सोचना कि मैं बाइडेन साहब के लिए ऐसा कुछ सोच रहा हूं या बोल रहा हूं, नहीं। मान लीजिए कि 2021 में चुना जाए और 22 में मृत्यु हो जाए, तो अब कार्यकाल तो उनका 2025 तक था, तो ऐसी स्थिति में 2022 से 25 तक अगले तीन साल तक अमेरिका का उपराष्ट्रपति वहां राष्ट्रपति के रूप में काम करेगा बचे हुए कार्यकाल। अमेरिका में बीच में चुनाव नहीं होते कभी भी, चार साल मतलब चार साल। हमारे यहाँ क्या है कि अगर मान लीजिए कि राष्ट्रपति चुने जाए 2021 में और 22 में मृत्यु हो जाए, अभी चार साल बाकी है, तो भी 22 में नए चुनाव होंगे, नए राष्ट्रपति आएंगे। छह महीने के अंदर अंदर, छह महीने का समय होता है और छह महीने में नया राष्ट्रपति चुनना पड़ता है। ये अंतर है कि हमारे राष्ट्रपति और अमेरिका के राष्ट्रपति में क्या अंतर है। Is that clear? यहां तक समझ में आ गया? चलो, मतलब मजाक के तौर पर अगर कहूं तो हमारे संविधान बनाने वालों ने ऐसा कोई प्रावधान नहीं किया कि उपराष्ट्रपति हमेशा राष्ट्रपति के मरने की दुआ करे। मैं मजाक के तौर पर कह रहा हूं कि बस ये कैसे भी करके ये जाए और फिर उसके बाद मैं ही राष्ट्रपति। तो हमारे यहाँ ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि ऐसी दुआ का कोई मतलब भी नहीं है। अगर आपकी दुआ कबूल भी हो गई, आपकी प्रार्थना मंजूर भी हो गई, तो भी छह महीने से ज्यादा आप नहीं रह सकते। नया निर्वाचित राष्ट्रपति पद ग्रहण करने से पूरे पांच साल तक पद पर रहता है। ठीक है, अब जब नया राष्ट्रपति चुना जाएगा तो वो जब भी चुना जाएगा, बचे हुए कार्यकाल के नहीं, पूरे पांच साल के लिए वो राष्ट्रपति रहता है। ठीक है, जैसे आप देखो हमारे साथ ऐसा हुआ है, 1967 की बात है, जाकिर हुसैन साहब राष्ट्रपति बने। 1969 में जाकिर हुसैन साहब की मृत्यु हो गई। आपको पता होगा कि अगले राष्ट्रपति जो बने थे वो 69 से 1974 तक थे। कल बताया था ना मैंने आपको वीवी गिरी साहब के बारे में। वीवी गिरी साहब जो है, है ना, वो फिर 74 तक रहे, 69 से 74 तक, ये पूरे पांच साल 69 से 74 तक, है ना। जबकि जाकिर हुसैन साहब का 73 में कार्य, 72 में कार्यकाल खत्म हो जाता। आगे चलें, अब राष्ट्रपति का पद अगर मान लो कि मृत्यु, त्यागपत्र, निष्कासन या किसी और कारण से हुआ हो तो उपराष्ट्रपति, फिर आपको पता है कि भारत में एक उपराष्ट्रपति को रखा ही इसीलिए गया है, और क्या काम है उपराष्ट्रपति के रूप में? तो कोई काम है ही नहीं। उपराष्ट्रपति का ये काम है कि वो नए राष्ट्रपति के आने तक एक कार्यवाहक राष्ट्रपति, एक्टिंग प्रेसिडेंट के रूप में काम करेंगे। इसके अलावा यदि वर्तमान राष्ट्रपति अनुपस्थिति, बीमारी या अन्य कारणों से अपने पद पर काम करने में असमर्थ हो तो उपराष्ट्रपति उसके पुनः पद ग्रहण करने तक कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में काम करेगा। अब मान लीजिए कि कोई राष्ट्रपति बीमार हो गए और उन्हें हॉस्पिटलाइज करना पड़ा, डॉक्टर ने कहा कि इन्हें कम से कम चार महीने की, पांच महीने की रेस्ट की आवश्यकता है या आठ महीने की इनको जो है रेस्ट की आवश्यकता है। तो ऐसे में जब तक कि वो वापस स्वस्थ होके नहीं आते उनका काम कौन करेगा? ऐसे में भारत के उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के तौर पर तब तक काम करेंगे जब तक पुराने राष्ट्रपति फिर से पद पर नहीं आ जाते। ठीक है, चलिए, यदि उपराष्ट्रपति का पद रिक्त हो तो फिर क्या होगा? हमने कहा, कई सारे बच्चे बड़े बड़ा दिमाग लगाते हैं यार, वो पूछते हैं कि सर आपने बताया था कि भारत के राष्ट्रपति अगर पद पर ना हो तो उपराष्ट्रपति काम करते हैं। हाँ बताया था सर, उपराष्ट्रपति भी ना हो तो थोड़ा सा मतलब आशावादी हो जाते ज्यादा, उपराष्ट्रपति को भी कुछ हो जाए तो, तो मुख्य न्यायाधीश, हमारे सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति के रूप में काम करते हैं। अच्छा सर, उनके यहाँ भी शादी आ जाए तो, मान लो कि वो अपनी बिटिया की शादी में बिजी हैं, अभी नहीं आ सकते काम करने, छुट्टी पर है। उपराष्ट्रपति ना हो तो सीजेआई, और सीजेआई ना हो तो क्या होगा? वो तो सोचना है उनका काम है ना, वो तो रिसर्च करने बैठे होते हैं, उन्हें फाइनली यहां से पीएचडी करके निकलना है। तो फिर आपको बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट में मुख्य न्यायाधीश के अलावा तीस और जज होते हैं, ठीक है, वैसे तो वरिष्ठतम आएगा, पर अब फिर आप बोलोगे उसको कुछ हो जाए तो फिर तीस की संख्या है, अब कितने लोगों को करोगे आप, आखिर कहां तक? ठीक है, तो अब यहां पर भारत के जो मुख्य न्यायाधीश हैं, अगर वो भी ना हो, मान लो वो हो और वो भी ना हो, तो फिर सुप्रीम कोर्ट का कोई वरिष्ठतम न्यायाधीश और वो भी ना हो तो उसके बाद का वरिष्ठतम, उसके बाद, ठीक है, आ गए समझ में? <coughs> तो वो सब राष्ट्रपति के रूप में, कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में काम करते हैं। अब यदि कोई व्यक्ति राष्ट्रपति की जगह काम कर रहा है, मान लीजिए कि उपराष्ट्रपति कर रहे हैं, मान लेते हैं कि सीजेआई कर रहे हैं, मुख्य न्यायाधीश कोई भी कर रहा है, तो उस व्यक्ति को वही सुविधा, वेतन, भत्ता सब कुछ मिलेगा जो भारत के राष्ट्रपति को मिलता है। उस दौरान उन्हें भारत के राष्ट्रपति की तरह ही ट्रीट किया जाता है। ठीक है, अगर कोई भी मान लीजिए कि राष्ट्रपति के कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में काम करता है या उनके दायित्वों का निर्वहन करता है, तो वो सारी शक्तियां जो भारत के राष्ट्रपति को प्राप्त हैं, वो सारी उन्मुक्तियां जो राष्ट्रपति को प्राप्त हैं, वो सारे वेतन भत्ते, परिलब्धियां, विशेष अधिकार, वो सब जो राष्ट्रपति को प्राप्त हैं वो उस दौरान उन्हें प्राप्त होंगे। ओके, चलिए अब जिस टॉपिक का आपको बेसब्री से इंतजार था, भारत के राष्ट्रपति की शक्तियां, पावर्स ऑफ द प्रेसिडेंट। जब हम छोटे छोटे थे ना, जब हमने संविधान नहीं पढ़ा था, जब हमें कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में नहीं पता था, जब बहुत सारी चीजें नहीं पता थी, सिर्फ इतना पता था, स्कूल में पढ़ते थे और इतना पता था कि भारत में एक राष्ट्रपति होते हैं जो देश के सबसे बड़े आदमी हैं, सारी शक्तियों के मालिक। तब तब बड़ी जिज्ञासा होती थी कि भारत के राष्ट्रपति के पास तो पता नहीं वो जो चाहते होंगे कर लेते होंगे, उनको तो कौन रोकने वाला है, उनके पास तो बहुत पावर्स होंगी। और ये समझते समझते हम जब बड़े हुए, जब वाकई में इस चीज को ठीक से पढ़ा और ध्यान से पढ़ा, तब ये तो पता चल गया कि भारत के राष्ट्रपति के पास कौन-कौन सी शक्तियां होती है। लेकिन उस समय थोड़ा सा दुख भी हुआ फिर कि हम नाहक ही किसी व्यक्ति को आज तक सारे चीजों का जिम्मेदार मानते रहे और इतना शक्तिशाली मानते रहे। बेचारे ये तो खुद भी ठीक है, जितने शक्तिशाली दिखते हैं उतने हैं नहीं, असली माजरा तो कुछ और ही है। तो बाद में जब बड़े हुए ना, तो फिर राष्ट्रपति बनने का ख्वाब नहीं, फिर प्रधानमंत्री बनने का सोच रहे, प्रधानमंत्री बनो यार, बनना है तो जिसके पास एक्चुअल में पावर है वो बनो। राष्ट्रपति तुम बन भी जाओगे क्या हो जाएगा, उधर से वो कहेंगे साइन कर दो, कर दिया।
तो शक्तियां और कर्तव्य क्या? शक्तियां बहुत सारी हैं, मतलब इतनी शक्तियां जितनी आप पढ़ते हैं वो सारी शक्तियों पर मैं आपसे बात करूंगा। भारत के राष्ट्रपति के द्वारा प्रयोग की जाने वाली शक्तियां एक लंबी फहरिस्त है, लिस्ट है लंबी। क्या क्या है देखो, सबसे पहले भारत के राष्ट्रपति के पास जो शक्तियां उन्हें कार्यकारी शक्तियों के रूप में पढ़ेंगे, एग्जीक्यूटिव पावर्स, विधायी शक्तियां लेजिस्लेटिव पावर्स, वित्तीय शक्तियां फाइनेंशियल पावर्स, न्यायिक शक्तियां जो आपकी जुडिशियल पावर्स हैं, कूटनीतिक शक्तियां स्ट्रेटेजिकल पावर्स, सैन्य शक्तियां मिलिट्री पावर्स, आपातकालीन शक्तियां जिन्हें आप लोग इमरजेंसी पावर कहते हैं, ये सारी, और ये सारी की सारी भाग पांच में नहीं है, ध्यान रखना, ये सारी शक्तियां भाग पांच में है ऐसा नहीं है, ठीक है। भारत के राष्ट्रपति की ये सारी शक्तियां संविधान में यत्र तत्र सर्वत्र बिखरी हुई है, हम इन्हें एक साथ करके पढ़ेंगे बस। अब इसमें एक चीज और है और वो है राष्ट्रपति की स्वविवेकी शक्तियां। अभी आपको शायद इसका दिमाग में ना आए, लेकिन जब मैं आपको सारी शक्तियां पढ़ाऊंगा ना तो उसके बाद आपको ये जरूर याद आएगी, उसके बाद आपको ये जरूर याद आएगी। आप बोलोगे कि सर क्या कुछ ऐसा भी है जो मन से कर सकते हैं कि हर बात बस वहीं से होगी? क्या कुछ ऐसा है जो राष्ट्रपति अपने खुद के विवेक से कर सकते हैं, अपने खुद की मर्जी से कर सकते हैं? क्या ऐसा है? ये तब आपको याद आएगी, अभी नहीं आएगी। तो सबसे पहले है कार्यकारी शक्तियां। भारत के राष्ट्रपति की कार्यकारी शक्तियां, एग्जीक्यूटिव पावर्स क्या है? क्या है भाई राष्ट्रपति की कार्यकारी शक्तियां आपको पता होगी। सबसे पहले तो आपको एक बात पता है कि अनुच्छेद बावन क्या कहता है। इस संबंध में मैं आपको आर्टिकल 52 और 53 के बारे में बताना चाहूंगा। अनुच्छेद बावन कहता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा जो संघ की कार्यपालिका का प्रमुख होगा, पहली चीज। अनुच्छेद तिरपन यह कहता है कि संघ के जो भी, ठीक है, कार्यपालिका कृत्य है, हाँ ठीक है। अनुच्छेद बावन कहता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा जो संघ की कार्यपालिका का प्रमुख होगा। अब अनुच्छेद तिरपन क्या कहता है कि राष्ट्रपति ये जो कार्यपालिका शक्तियां हैं इनका प्रयोग या तो वो स्वयं या अपने अधीनस्थ के माध्यम से कर सकते हैं। तो हम ये बावन तिरपन को जब पढ़ते हैं ना तो हमें ये चीज क्लियर होती है कि भारत में राष्ट्रपति कार्यपालिका के प्रमुख हैं और चूंकि वो कार्यपालिका के प्रमुख है तो कई सारी शक्तियां उनके पास आ जाती है उससे। सबसे पहले तो भारत सरकार के सभी शासन संबंधी काम उनके नाम से किए जाते हैं, ठीक है। प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति के बारे में आपको मैंने पहले भी बोला है, ठीक है, कि राष्ट्रपति नाम मात्र के प्रमुख है और प्रधानमंत्री वास्तविक प्रमुख है। तो फिर वो एक, वो जो आपने सुना हो ना, एक भजन बड़ा सा अच्छा सा है, तो राष्ट्रपति की स्थिति वैसी हो जाती है कि मेरा आपकी कृपा से बड़ा नाम हो रहा, ठीक है, मेरा आपकी कृपा से बड़ा काम हो रहा है, करता है मेरा दाता और मेरा नाम हो रहा है। तो करता कोई और है और नाम राष्ट्रपति का होता है। तो यहाँ जो भारत सरकार है ना, उनके शासन संबंधी सारे काम राष्ट्रपति के नाम से किए जाते हैं, हालांकि उनका अपना इसमें कोई योगदान नहीं है ना, करता कोई और है, नाम राष्ट्रपति का होता है। सुना है आपने कि नहीं सुना है? तो ये पहली चीज, वह नियम बना सकता है ताकि उसके नाम पर दिए जाने वाले आदेश और अन्य अनुदेश वैध हो, ठीक है। अगला, वह ऐसे नियम बना सकता है जिससे केंद्र सरकार सहज रूप से कार्य कर सके और मंत्रियों को उक्त कार्य सहजता से वितरित हो सके। मैंने एक क्वेश्चन पूछा था एक बार और क्वेश्चन बहुत बढ़िया था। मैंने पूछा बच्चों से कि ये बताओ कि अगर केंद्र सरकार में एक नए मंत्रालय का गठन करना हो तो कौन करेगा? और आप यकीन मानिए 80% 90% बच्चों ने आंसर दिया संसद, ठीक है, और ये गलत है, ये गलत है। भारत सरकार के किसी भी नए मंत्रालय का गठन अगर करना हो, मान लीजिए कोई नया मंत्रालय बनाना हो, तो वो राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। संसद ऐसा नहीं करती, क्योंकि ये आप देखो संविधान में लिखा है, आर्टिकल 77 में आप देखोगे तो मिल जाएगा आपको। ऐसे नियम बना सकते हैं जिससे केंद्र सरकार सहज रूप से कार्य कर सके और मंत्रियों को उक्त कार्य का बंटवारा भी वही करते हैं। वह प्रधानमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है, जिसे आपने आर्टिकल 75 पढ़ा होगा। अनुच्छेद 75 कहता है कि राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए जो हमने मंत्रिपरिषद की बात की, तो उस प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है और प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। The Prime Minister will be appointed by the President and the other ministers will be appointed by the President. कैसे?
प्रधानमंत्री की रिकमेंडेशन पर, सलाह पर। तो उसके प्रसाद पर्यंत आपने पढ़ा होगा कि सारे मंत्री और प्रधानमंत्री भारत के राष्ट्रपति के प्रति व्यक्तिगत रूप से उत्तरदायी होते हैं और वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं। फिर हमारे यहाँ कई सारी नियुक्तियां जो कि भगो संघ की कार्यपालिका के प्रमुख हैं, तो संघ की कार्यपालिका के प्रमुख होने के नाते सारे के सारे जो बड़े-बड़े पद हो सकते हैं भारत में, सब पर नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होती है। हालांकि मन से तो वो किसी की भी नियुक्ति नहीं करते, ठीक है, उन्हें सारी चीज सरकार की सलाह पर करनी पड़ती है। वह महान्यायवादी की नियुक्ति करता है, जो आर्टिकल 76 में आपका एक अटॉर्नी जनरल है, उसकी नियुक्ति करते हैं, उनके वेतन आदि निर्धारित करते हैं। और महान्यायवादी भी राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद पर काम करता है। मतलब ये इन्हें कभी भी हटा सकते हैं। अब एक क्वेश्चन यहां से बनता है, क्वेश्चन ये बनता है कि निम्नलिखित में से कौन-कौन से व्यक्ति या पद भारत के राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं। तो प्रसाद पर्यंत कौन-कौन होता है? प्रसाद किस-किस को मिलता है? प्रधानमंत्री को, केंद्रीय मंत्री परिषद के सारे मंत्रियों को, महान्यायवादी को, राज्यों के राज्यपालों को, ये सारे प्रसाद पर्यंत वाले हैं, ठीक है। फिर वो भारत के महानियंत्रक और महालेखा परीक्षक जो है ना, नियंत्रक महालेखा परीक्षक जिन्हें आप लोग कैग बोल देते हो, सीएजी बोल देते हो, उनकी नियुक्ति करते हैं। मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करते हैं, दो अन्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करते हैं, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में अपॉइंटमेंट करते हैं। यूपीएससी संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति, राज्य के राज्यपालों की नियुक्ति, वित्त आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों, ऐसे कई सारे पदों पर, सारे महत्वपूर्ण पदों पर नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। वह केंद्र के प्रशासनिक कार्यों और विधायिका के प्रस्तावों से संबंधित जानकारी की मांग प्रधानमंत्री से कर सकता है। अनुच्छेद 78, संविधान का अनुच्छेद 78 आपको बताएगा भारत में प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति के बीच संबंध कैसे होते हैं। तो यहां आपको पता चलेगा कि प्रधानमंत्री से वो जानकारी मांग सकते हैं कि क्या चल रहा है, केंद्र के प्रशासनिक कार्य और विधायिका के प्रस्ताव से जुड़े हुए जानकारी मांग सकते हैं पीएम से। इसके अलावा प्रधानमंत्री से किसी ऐसे निर्णय का प्रतिवेदन भेजने के लिए कह सकता है जो किसी मंत्री द्वारा लिया गया हो लेकिन मंत्री परिषद के द्वारा अनुमोदन नहीं हुआ। क्या मतलब? मतलब किसी एक मंत्री ने कोई निर्णय लिया और उस निर्णय को अभी तक मंत्री परिषद ने अप्रूव नहीं किया, ऐसे किसी मामले पर वो प्रधानमंत्री से कोई रिपोर्ट मांग सकते हैं। इसका मतलब यह था।
इसके अलावा हमारे दुनिया भर के आयोग, अनुसूचित जाति आयोग, अनुसूचित जनजाति आयोग, अन्य पिछड़ा वर्गों के लिए आयोग, महिला आयोग, मानवाधिकार आयोग, सूचना आयोग, सतर्कता आयोग, जितने आयोग आप केंद्र सरकार में पढ़ते हैं उन सारे आयोगों की नियुक्ति राष्ट्रपति ही करते हैं, चाहे वो किसी फलानी समिति की सलाह पर या उस समिति की सलाह पर, कोई भी समिति की सलाह पर हो, पर करते वही हैं। वह केंद्र, राज्य और विभिन्न राज्यों के मध्य सहयोग के लिए एक अंतर्राज्यीय परिषद की का गठन कर सकते हैं। अनुच्छेद तिरसठ, दो सौ तिरसठ, टू सिक्सटी थ्री, अनुच्छेद दो सौ तिरसठ आपको पता होगा, एक अंतर्राज्यीय परिषद की व्यवस्था करता है, इंटर स्टेट काउंसिल 263, ठीक है। 262 में नदी जल बंटवारे के लिए ट्रिब्यूनल का प्रावधान वाला मामला है, और 263 में एक अंतर्राज्यीय परिषद की व्यवस्था है, वो भी राष्ट्रपति के द्वारा ही होती है। फिर वो स्वयं द्वारा नियुक्त प्रशासकों के द्वारा केंद्र शासित राज्यों का प्रशासन सीधे संभालता है। जैसे आपने देखा होगा कि अंडमान निकोबार में एक लेफ्टिनेंट गवर्नर है, लक्षद्वीप में आप देखोगे एक आयुक्त है। तो ये जो प्रशासक होते हैं ना, इन लक्षद्वीप का प्रशासक हो गया, अंडमान निकोबार का लेफ्टिनेंट गवर्नर हो गया, या कोई भी केंद्र शासित प्रदेश में, ये नियुक्त करते हैं प्रशासकों को, उपराज्यपालों को, और उनके द्वारा वहां का प्रशासन चलाते हैं। अब केंद्र शासित प्रदेश में नाम से ही समझ में आ जाएगा कि केंद्र द्वारा शासित प्रदेश। अब राष्ट्रपति खुद तो जाके शासन नहीं करेगा, तो वो अपने किसी प्रतिनिधि के माध्यम से उस जगह का, उस इलाके का, क्षेत्र का शासन करते हैं। फिर वह किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित कर सकता है। उसे अनुसूचित क्षेत्र और जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन की शक्तियां प्राप्त है। तो आपको पता है कि अनुसूचित क्षेत्रों को घोषित करने की पावर भी, ठीक है, राष्ट्रपति के पास है। तो ये सारी कार्यकारी शक्ति है। क्या समझोगे आप, एकदम शॉर्ट में बताएं, शॉर्ट में बताएं तो भारत के राष्ट्रपति के नाम से संघ के सारे कार्यपालिका काम किए जाते हैं। आर्टिकल 77 में ऐसा लिखा है, ठीक है। और फिर हमने देखा कि संघ के कार्यपालक प्रमुख होने के नाते भारत के राष्ट्रपति बहुत सारे पदों पर नियुक्ति करते हैं, कई सारे पदों से लोगों को हटाते भी हैं खुद की मर्जी से, कई बार ऐसे है ना, हमने वो देखा, या संसद के पारित करने के बाद हटाते हैं। अब ये तो हो गई कार्यकारी शक्तियां। विधायी शक्तियां अगर आप देखो तो हमारा संविधान भारत के राष्ट्रपति को बहुत सारी विधायी शक्तियां देता है। इस सब की शुरुआत हो जाती है आर्टिकल 79 से।
आर्टिकल 79 ये कहता है, आपको पता है अनुच्छेद उनासी क्या कहता है? आर्टिकल 79 कहता है भारत की संसद के तीन अंग हैं, एक राज्यसभा, एक लोकसभा और एक राष्ट्रपति। हमारे संसद के तीन अंग हैं, राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति। अब कई सारे लोगों को पता है कि राज्य राष्ट्रपति संसद के अंग क्यों माने जाते हैं, कई सारों को नहीं पता है। जिन्हें नहीं पता हो मैं इसलिए बता दूं कि उन्हें संसद का अभिन्न अंग इसलिए माना जाता है क्योंकि संसद का मुख्य काम होता है कानून बनाना, और कानून बिना राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के नहीं बन सकता। दोनों सदनों से पारित होने के बाद जब तक भी उस पर राष्ट्रपति के साइन नहीं होंगे, जब तक किसी विधेयक पर भारत के राष्ट्रपति के हस्ताक्षर नहीं होते, तब तक संसद का कोई कानून विधेयक से कानून नहीं बनता, विधेयक ही रहता है, अधिनियम नहीं बनता। तो चूंकि तीनों मिलके कानून बनाते हैं इसलिए संसद के अभिन्न अंग माने जाते हैं। और यहां तक तो फिर भी ठीक है, अगर संसद में लोकसभा राज्यसभा छुट्टी पर हो तो राष्ट्रपति अकेले के दम पर कानून बनाने की ताकत रखते हैं। हमारे संविधान का अनुच्छेद 123 भारत के राष्ट्रपति को ऐसी शक्ति देता है कि वो आपातकालीन परिस्थितियों में या ऐसी कोई असाधारण परिस्थितियों में अध्यादेश जारी कर सकते हैं अगर संसद सत्र में ना हो तो वो खुद भी थोड़े दिन के लिए कानून बना सकते हैं। अस्थायी कानून तो अकेले बनाने की ताकत रखते हैं, ठीक है। तो वो संसद के बराबर ही अपने आप में एक, वो क्या क्या कर सकते हैं, विधायी शक्तियों में क्या क्या आता है राष्ट्रपति की। हर साल संसद के सत्र होते हैं, आपको पता है तीन सत्र आप पढ़ते हो, आपने पढ़ा होगा, पहले बजट सत्र होता है, फिर मानसून सत्र होता है, फिर शीतकालीन सत्र होता है। तो हर साल संसद के तीनों सत्र की बुलाने का काम यही करते हैं, आवाहन बोलते हैं इसको, सत्रों को बुलाना, बैठक बुलाना, कुछ समय के लिए स्थगित कर सकता है, मतलब सत्रों का सत्रावसान। यहाँ कुछ समय के स्थगन जो लिखा है ना, ये एग्जैक्टली गलत माना जाएगा, कई बार किताबों में इसे मिस्टेक हो जाती है। स्थगन करने का काम आप बस ध्यान रखिएगा कि वो पीठासीन अधिकारी का होता है, राष्ट्रपति स्थगन नहीं कर सकते। अब यहां जो लिखा है इसका भी मतलब समझ लो, इसका मतलब सत्रावसान से है, ठीक है। किताबों में कई बार चीजें गलत हो जाती है और हम उसको वैसा का वैसा ही समझ लेते हैं, या भाव समझिए, भाव। और भाव क्या है? भाव यह है कि भारत के राष्ट्रपति संसद के सत्रों का सत्रावसान करते हैं।
क्लियर? ये जो स्थगित वाला है ना, कुछ समय के लिए अगर स्थगित करना हो, अनिश्चित काल के लिए स्थगित करना हो, ये काम राष्ट्रपति का नहीं है, ये काम पीठासीन अधिकारी का है। तो वो चाहे लोकसभा में स्पीकर हो या राज्यसभा में सभापति हो। सत्रावसान लेकिन राष्ट्रपति ही करते हैं, ये बात ध्यान रखना। सत्र को बुलाने का काम और सत्र को समाप्त करने का काम और सत्रावसान भी वही करते हैं। और यहां पर जो भाव है वो सत्रावसान का ही समझे, ठीक है, इसको ध्यान रखें। और इसके साथ ही लोकसभा को भंग करते हैं हर पांच साल के बाद या कई बार पांच साल के पहले भी राष्ट्रपति को लोकसभा को भंग करने का अधिकार होता है, ताकि, ठीक है, ताकि आपको बता दूं, देखो मेरा काम क्या है, मैंने आपको जब ये बुक स्टार्ट की थी तब मैंने आपसे कहा था कि मैं आपको बहुत डिटेल में बताऊंगा एक एक बार। यहाँ देखो एक गलती है जो हमने पकड़ी, कल भी मैंने आपको बताया था कि वहां मंत्रिमंडल लिखा हुआ था जो गलत है। जब हम डिटेल में पढ़ते हैं ना तो इससे सबसे अच्छी बात ये होती है कि हमें ऐसी कई सारी गलतियां तक समझ में आ जाती जो शायद हमें नहीं आए। अब हम इसको एकदम डीप में समझ रहे हैं ना तो आपको सब पता चल जाएगा कहाँ क्या हो रहा है। इस सीरीज को अटेंड करने का सबसे बड़ा फायदा आपके लिए यही होगा कि जिंदगी में कभी दोबारा laxmikanth आपको कभी परेशान नहीं करेगी किताब, ठीक है। ये किताब आपको बड़े आराम से फिर समझ में आने लगेगी। तो क्या होता है, ठीक है, सत्रावसान राष्ट्रपति करते हैं, सत्र बुलाते हैं, लोकसभा को भंग करते हैं, पांच साल के बाद तो कंपलसरी, पांच साल के पहले भी करते हैं। संसद के संयुक्त अधिवेशन आप पढ़ते हो कि अनुच्छेद 108 हमारी दोनों सदनों के संयुक्त सत्र की बात करता है, तो संयुक्त अधिवेशन कौन बुलाता है? अब यहां ध्यान ये रखना, संयुक्त अधिवेशन ज्वाइंट सेशन राष्ट्रपति बुलाते हैं, जबकि उस सेशन की अध्यक्षता कौन करता है? उस सेशन की अध्यक्षता करते हैं स्पीकर, लोकसभा का अध्यक्ष। अब यहां से भी एक बहुत काम की बात सुनना, संयुक्त अधिवेशन अगर हुआ कभी तो अध्यक्ष उसकी अध्यक्षता करेगा लोकसभा का। अगर ये नहीं है तो किसी कारण से अध्यक्ष अनुपस्थित है तो लोकसभा का उपाध्यक्ष इसकी बैठक की अध्यक्षता करेगा। और अगर उपाध्यक्ष भी नहीं है तो आप कभी ये मत सोचना कि राज्यसभा का सभापति हो सकता है उपसभापति। अगर लोकसभा का अध्यक्ष नहीं है तो लोकसभा का उपाध्यक्ष, और उपाध्यक्ष भी नहीं है तो राज्यसभा का उपसभापति, वाइस चेयरमैन। राज्यसभा का सभापति कभी भी संयुक्त बैठक की अध्यक्षता नहीं करता, क्योंकि वो दोनों में से किसी भी सदन का सदस्य नहीं है। ऐसा ऐसा नहीं कि वो कर नहीं सकते।
दिक्कत यह है कि राज्यसभा के सभापति उपराष्ट्रपति हैं, जो कि पदेन सभापति हैं, वो कोई राज्यसभा के सदस्य तो है नहीं, न लोकसभा के हैं, इसलिए वो संयुक्त बैठक की अध्यक्षता नहीं करते। तो राज्यसभा का उपसभापति आ जाएगा ऐसी स्थिति में। फिर प्रत्येक नए चुनाव के बाद और प्रत्येक वर्ष संसद के पहले अधिवेशन को, अब मैं आपको बताऊं कि हर साल जब बजट सत्र शुरू होता है तो आपने देखा होगा बजट सत्र भारत के राष्ट्रपति के अभिभाषण से शुरू होता है। भारत के राष्ट्रपति आते हैं, बजट सत्र में पहले वो संबोधित करते हैं, फिर उनके जाने के बाद एक धन्यवाद प्रस्ताव ना, मोशन ऑफ थैंक्स सुना होगा आपने, एक धन्यवाद प्रस्ताव पारित होता है। तो हर साल का पहला सत्र और चुनाव के बाद का पहला सत्र, जैसे ही इलेक्शन होंगे, अभी जैसे 2024 में होंगे, तो इलेक्शन के बाद जब नई लोकसभा आएगी तो पहला सदन, पहला जो सत्र सेशन होगा, पहली जो बैठक होगी उसको राष्ट्रपति संबोधित करते हैं। फिर संसद में अगर कोई विधेयक लंबित है, ठीक है, तो उसके संबंध में संसद को संदेश भेज सकते हैं अगर कोई विधेयक पेंडिंग चल रहा है तो। यदि लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों का पद खाली हो तो लोकसभा के किसी भी सदस्य को सदन की अध्यक्षता सौंप सकते हैं। मान लो आप पढ़ते हो ना कि लोकसभा अध्यक्ष ना हो तो उपाध्यक्ष बैठक की अध्यक्षता करते हैं, और मान ले कि दोनों का पद खाली है, अध्यक्ष का पद भी खाली है, मतलब एब्सेंट की बात नहीं कर रहा हूं, अनुपस्थिति वाली बात नहीं हो रही है, पद खाली है। अगर लोकसभा का अध्यक्ष का पद भी खाली है, उपाध्यक्ष का पद भी खाली है, खाली होने में और अनुपस्थित होने में अंतर होता है, तो लोकसभा के किसी भी सदस्य को वो लोकसभा की अध्यक्षता सौंप सकते हैं। ठीक है, आ गया समझ में? और क्या, इसी प्रकार यदि राज्यसभा में भी राज्यसभा के सभापति, राज्यसभा के उपसभापति दोनों का पद अगर खाली हो तो राज्यसभा के किसी भी सदस्य को वो राज्यसभा की अध्यक्षता सौंप सकते हैं। ये पावर भी प्रेसिडेंट का ही। फिर विधायी शक्तियों में क्या है, हमारे संविधान के अनुच्छेद 80 में यह लिखा है कि राज्यसभा के 12 सदस्यों को हमारे राष्ट्रपति राज्यसभा के लिए मनोनीत करते हैं। साहित्य, विज्ञान, कला, समाज सेवा या इनसे जुड़े हुए कोई व्यक्ति जिन्होंने इन क्षेत्रों में विशेष उपलब्धि हासिल की हो, ठीक है, या कोई विशेष ज्ञान हासिल किया हो, तो ऐसे व्यक्तियों को, 12 लोगों को राज्यसभा में, राज्यसभा का सांसद। अब यहाँ कई बच्चों को बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं जो बता ही देता हूं साथ साथ। क्वेश्चन क्या क्या होते हैं देखो, मनोनीत सदस्य क्या होता है? मनोनीत सदस्य वो सदस्य होता है जिसका चुनाव नहीं हुआ है, जिसका इलेक्शन नहीं हुआ है, डायरेक्ट अपॉइंटमेंट हुआ है। जैसे मान लीजिए कि आप आप एग्जाम दे रहे हैं यूपीएससी का, और यूपीएससी का एग्जाम देके आईएएस बनेंगे और कहीं डीएम बनेंगे, तो आप सिलेक्शन से डीएम बने। मान लीजिए कि किसी व्यक्ति को बिना यूपीएससी का एग्जाम दिए कहीं का डीएम बना दें कि आज से आप यहाँ के डीएम हैं, ये कहलाता है मनोनयन, अपॉइंटमेंट। आगे समझ में? पहली बात, इन्हें कहते हैं मनोनीत सदस्य। दूसरा क्वेश्चन, मनोनीत सदस्य की शक्तियां क्या होती हैं? एक निर्वाचित और एक मनोनीत सदस्य में क्या अंतर होता है? क्या दोनों बराबर होते हैं या दोनों में समानता या असमानताएं क्या है? तो इसका भी मैं आपको बता दूं कि क्या अंतर है। देखो, यदि मान लीजिए कि हम बात करें समानता, तो एक मनोनीत सदस्य निर्वाचित सदस्य के जैसा ही होता है। क्या ये मंत्री बन सकता है? बिल्कुल बन सकता है। क्या ये प्रधानमंत्री बन सकता है? बिल्कुल बन सकता है। क्या किसी पार्टी में शामिल हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, छह महीने के अंदर। दल बदल कानून ये कहता है कि कोई भी मनोनीत सदस्य जिस समय उसका अपॉइंटमेंट हुआ है, अगले छह महीने के अंदर वो किसी पार्टी को ज्वाइन करना चाहे तो कर सकता है, किसी भी पार्टी को। ये बात ध्यान रखना। अगर कोई मनोनीत सदस्य छह महीने के अंदर अंदर चुन, जब भी उसको मनोनीत किया जाए, सदस्य बनाया जाए, छह महीने के अंदर अंदर किसी पार्टी को ज्वाइन करता है तो दल बदल कानून लागू नहीं होगा। अगर मान लीजिए छह महीने तक सूझ ही नहीं पड़ी उसको, छह महीने तक समझ में ही नहीं आ रहा है कि किस पार्टी में जाऊं, इसमें जाऊं कि उसमें जाऊं कि उसमें जाऊं, और छह महीने निकल गए, कई सारे लोग सोचते ही रह जाते, टाइम हो जाता है। तो छह महीने अगर हो गए, अब किसी पार्टी में नहीं जा सकता। यदि अब किसी पार्टी को मनोनीत सदस्य ज्वाइन करता है छह महीने के बाद, तो अयोग्य हो जाएगा, सदस्यता चली जाएगी, दल बदल कानून लागू हो जाएगा। Is that clear? ये ये मनोनीत सदस्य के बारे में एक और प्रावधान। अगला क्वेश्चन, मनोनीत सदस्य का कार्यकाल कितना होता है? मनोनीत सदस्य का कार्यकाल निर्वाचित सदस्य के बराबर ही होता है। अगर राज्यसभा में कोई सदस्य मनोनीत हुआ है तो उसका कार्यकाल छह साल का ही होगा, कोई कम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है। क्या मनोनीत सदस्य राज्यसभा का, ठीक है, राष्ट्रपति के चुनाव में भाग ले सकता है? नहीं ले सकता। ये अंतर है निर्वाचित और मनोनीत में। यहां एक अंतर आ जाता है कि मनोनीत सदस्य राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग नहीं ले सकता, बस। बाकी हटाने में भाग ले सकता है राष्ट्रपति को, महाभियोग में भाग ले सकता है। क्या मनोनीत सदस्य उपराष्ट्रपति के चुनाव में भाग ले सकता है? बिल्कुल ले सकता है। एक मनोनीत सदस्य उपराष्ट्रपति के चुनाव में बकायदा निर्वाचित सदस्य की तरह मतदान करता है और उसे वो सारे अधिकार हैं जो एक निर्वाचित सदस्य को है।
मैंने जितने आपके दिमाग में क्वेश्चन हो सकते थे मनोनीत सदस्यों को लेकर सारे बता दिए, अब कुछ बचा नहीं होगा, क्योंकि आमतौर पर बच्चे यहां से कंफ्यूज हो जाते हैं। जहां भी दो चीजें होंगी तो कंफ्यूजन तो हमेशा पैदा होगा। अगर सारे निर्वाचित होते कोई समस्या ही नहीं थी, पर अब कुछ मनोनीत हो जाते तो वहां से बच्चों का दिमाग थोड़ा सा गड़बड़ होने लगता है। क्लियर? किसी को अभी भी कोई क्वेश्चन मनोनीत सदस्यों से बचा हो तो आप अभी भी कमेंट बॉक्स में यहाँ पर पूछ लेना, अभी भी मैं यही हूं, बता दूंगा। अगर मनोनीत का, क्योंकि मैंने दल बदल के प्रावधान बता दिए, निर्वाचन के प्रावधान, कार्यकाल के, शक्तियों के, अधिकार के, सीमाओं के, सारे बता दिए आपको। अब मैं आपसे नहीं बोलने वाला कभी भी, ठीक है। लाइक वाइक का तो मैं अब आपसे बोलने वाला नहीं हूं। आपको अच्छा लगे तो करिए, नहीं लगे तो मत करो यार, समझ लो बस। जरूरी तो यह है कि हम अच्छे से समझ लें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला बहुत ज्यादा कि आप लाइक सेशन को करोगे कि नहीं करोगे, ठीक है। बस समझ में आना चाहिए, समझ में आ रहा है ना, अंडरस्टूड? तो वो हमारे यहाँ पर बारह ऐसे सदस्यों को राज्यसभा में क्या करते हैं, मनोनीत करते हैं। ये अनुच्छेद अस्सी में ही है। अब इसके बाद लोकसभा में दो आंग्ल भारतीय सदस्यों को और मैटर था, लोकसभा में दो आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों को मनोनीत कर सकता है, क्योंकि अब ये हट गया है, है ना। अब राष्ट्रपति की ये शक्ति आपको बता दूं कि नहीं है। लोकसभा में दो आंग्ल भारतीय समुदाय का तो रिजर्वेशन खत्म हो चुका है। पहले संविधान का अनुच्छेद तीन सौ इकतीस था, इसमें अनुच्छेद तीन सौ इकतीस भारत के राष्ट्रपति को शक्ति देता था कि वो लोकसभा में दो एंग्लो इंडियन का मनोनयन कर सकते थे, लेकिन अब वो चीज चली ही गई है, उसमें कुछ बचा ही नहीं है, तो इसलिए मैं आपको बताऊंगा भी नहीं। वह चुनाव आयोग से परामर्श करके संसद सदस्यों की अयोग्यता के प्रश्न पर निर्णय, यह भी ध्यान रखना। अगर मान लीजिए कि किसी सदस्य के बारे में कोई क्वेश्चन आ जाए कि ये सदस्य अयोग्य है या नहीं है, तो उस मामले में राष्ट्रपति निर्णय लेते हैं चुनाव आयोग की सलाह पर, ठीक है, ये उनका काम है।
फिर संसद में कुछ विशेष प्रकार के विधेयकों को प्रस्तुत करने के लिए राष्ट्रपति की सिफारिश जरूरी है। तो आपको ये बात पता होगा कि बिना राष्ट्रपति की सहमति के कुछ सर्टेन टाइप्स के जो बिल है, विधेयक हैं, वो सदन में नहीं लाए जा सकते। जैसे फॉर एग्जाम्पल कौन कौन से विधेयक हैं ऐसे? सबसे पहले तो धन विधेयक। आपको पता है कि जो धन विधेयक होता है वो बिना राष्ट्रपति की सहमति के आप नहीं ला सकते, नंबर एक। दूसरा वित्त विधेयक श्रेणी फर्स्ट, अभी आप ज्यादा डिटेल में ना समझे, बाद में बताऊंगा। वित्त विधेयक कैटेगरी एक, ये भी राष्ट्रपति की सिफारिश पर ही लाया जा सकता है। इसके अलावा किसी राज्य के पुनर्गठन का कोई विधेयक, अनुच्छेद तीन के तहत आपने देखा होगा किसी राज्य का पुनर्गठन करना हो तो ऐसा विधेयक भी राष्ट्रपति की सहमति के बाद ही लाया जा सकता है, नहीं तो लाया नहीं जा सकता। हमें यह तो पता है कि विधेयक राष्ट्रपति के साइन के बाद पारित होते हैं, पर लाने के पहले भी क्या सहमति चाहिए? हाँ, कुछ विधेयक, कुछ बिल्स के ऊपर यह मामला लागू होता है, ठीक है। फिर जब एक विधेयक संसद के द्वारा पारित हो जाए और राष्ट्रपति के पास भेजा जाए तो क्या होगा? इसे कई लोग वीटो पावर के रूप में जानते हैं, और मैं कल, अभी ये यहां तक समझ लो आप इसको, कल मैं आपसे राष्ट्रपति की जो वीटो पावर है, जो वीटो पावर है उसको डिस्कस करूंगा कि आखिर वीटो पावर क्या होती है या कितने तरीका होता है या इससे जुड़ी हुई बात। पर फिलहाल आप कितना समझो कि अगर कोई विधेयक, क्योंकि राष्ट्रपति के साइन के बिना तो अभी क्लास खत्म नहीं हुई, कम से कम दस मिनट और, बस दस मिनट के लिए थोड़ा सा और, इतने देर तक रुके हैं, इतनी देर तक समझा है तो दस मिनट और रुक जाइए। मैं अपने लिए नहीं आपके लिए बोल रहा हूं, आपके अब जाने से मेरा कोई नुकसान तो नहीं है, लेकिन आपका थोड़ा सा और फायदा हो जाएगा। दस मिनट रुक जाओ बस, ज्यादा लंबी नहीं चलेगी, दस डेढ़ घंटा ही हम लोग पढ़ेंगे, तो दस मिनट बाद ही क्लास में ओवर कर दूंगा। तो जाते जाते थोड़ा सा और देख लो, अगर कोई विधेयक राष्ट्रपति के पास जाता है, ठीक है, साइन करने के लिए, तो क्या होगा? ऑप्शन नंबर एक, राष्ट्रपति उस पर अपना हस्ताक्षर करेंगे, ठीक है, वो उस पर सिग्नेचर कर देंगे। नंबर दो, वो विधेयक पर अपनी स्वीकृति को सुरक्षित रखता है, मतलब ना तो वो हाँ करेगा ना ना करेगा, ठीक है। आप समझो इस बात को, इसको कहते हैं पॉकेट वीटो। यही है जो आप पॉकेट वीटो पढ़ते हो ना, इसी को पॉकेट वीटो के नाम से जाना जाता है।
इस संविधान की इसमें विधेयक पर वो ना तो हाँ करे ना ना करे। तीसरा, विधेयक को, ठीक है, जैसे आप कई सारे लोगों से कहते हैं ना कि कोई काम तो वो आपसे कहे कि ना हाँ करे ना ना करे, बोल दे कि ठीक है मैं बताता हूँ, ये प्रजाति बड़ी खराब होती है। ठीक है, अगर आपसे कोई ये कह रहा है कि हाँ ठीक है मैं बताता हूँ, कल तक बताता हूँ, शाम तक बताता हूँ, तो 90% इस बात के चांसेस हैं कि वो वो नहीं करेगा। ठीक है, ये बताता हूं वाली प्रजाति से तो दूर ही रहे, अच्छा है। और अगर कोई व्यक्ति आपको ये कह के जाता है कि बताता हूं, तो बहुत ज्यादा आशावादी ना रहे। ठीक है, ये सिर्फ और सिर्फ चीजों को थोड़े समय के लिए टालने का या बचने का एक रास्ता है, है ना। अगर उसे करना होगा ना तो वो हाँ कर देगा या ना कर देगा। बताता हूं वाला मामला यहां भी एक आता है। ठीक है, अब ध्यान से समझो क्या करेंगे राष्ट्रपति, या तो वो स्वीकृति दे देंगे, हाँ कर देंगे और बोल देंगे कि हाँ ये विधेयक पारित हो गया, या फिर वो सुरक्षित रखेंगे सहमति को, अभी मतलब उन्होंने नहीं कोई डिसीजन लिया है, या फिर वो विधेयक को, बस वो विधेयक धन विधेयक नहीं होना चाहिए और वो विधेयक संविधान संशोधन विधेयक नहीं होना चाहिए। इसमें संविधान संशोधन और जोड़ लेना। अगर वो विधेयक धन विधेयक या संविधान संशोधन विधेयक नहीं होता है तो वो संसद के पुनर्विचार के लिए भी भेज सकते हैं। मतलब एक बार वो रिव्यू के लिए कि संसद ने पास तो कर दिया पर एक बार और सोच लो। और ये जो मामला है ना, ये विधेयक कौन से होंगे? धन विधेयक नहीं हो सकता, धन विधेयक को नहीं भेज सकता, संविधान संशोधन विधेयक को नहीं भेज सकता। आ गया समझ में? तो ये नहीं, वीटो पावर कल डिस्कस करेंगे। देखो कल मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि टोटल चार तरह के वीटो होते हैं, qualified veto, suspensive veto, absolute veto और पॉकेट वीटो। हिंदी में अगर हम कहें तो विशेषित वीटो क्वालिफाइड वीटो को बोलते हैं, निलंबित वीटो को सस्पेंसिव वीटो कहते हैं, पॉकेट वीटो को जेबी वीटो कहते हैं और एब्सोल्यूट वीटो आत्यंतिक वीटो को कहते हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति के पास चारों हैं और भारत के राष्ट्रपति के पास तीन है। अब दुखी मत होना कि हमारे राष्ट्रपति ने क्या पाप किए कि हमें हमारे राष्ट्रपति के पास, क्योंकि हर व्यक्ति, कुछ व्यक्ति हर चीज को ऐसे ही देखते हैं, बस उन्हें लगता है कि वहां चार तो यहाँ तीन क्यों, यहाँ भी चार क्यों नहीं है, तो इसका कोई मतलब नहीं है। ठीक है, वो कोई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भी नहीं।
तो भारत के राष्ट्रपति के पास तीन वीटो हैं जो मैं कल आपको बताऊंगा, क्वालिफाइड वीटो को छोड़कर, ठीक है, बाकी के तीनों हैं हमारे पास और उसका कोई बहुत ज्यादा मतलब भी नहीं है। तो ये विधेयक को पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं, इसको सस्पेंसिव वीटो कहते हैं हमारे। क्या बोलते हैं? इस तरह के वीटो को सस्पेंसिव वीटो कहते हैं, निलंबनकारी वीटो, ठीक है। अब ये तो हमने देखा कि अगर विधेयक जाएगा तो क्या होगा। इसके अलावा संसद के अलावा राज्य की विधायिका द्वारा पारित विधेयक भी राष्ट्रपति के पास जा सकता है। संविधान क्या करता है, केंद्र राज्य संबंध में पढ़ा चुका हूं मैं आपको। संविधान क्या करता है, संविधान जो है कुछ ऐसे विशेष परिस्थितियों की बात करता है जब किसी राज्य का विधेयक भी वहां चला जाएगा और वो जाएगा थ्रू गवर्नर। यहाँ राज्यपाल एक कड़ी के रूप में काम करता है, ठीक है। राज्यपाल राष्ट्रपति के लिए अपनी राज्य की विधानसभा से पारित कोई विधेयक उनके लिए भेज सकता है, उनके लिए आरक्षित कर सकता है। तो ऐसे में राष्ट्रपति क्या करेंगे, यदि कोई राज्य की विधायिका का पारित विधेयक उनके पास आ जाए तो ऐसे में वो विधेयक को अपनी स्वीकृति देते हैं, हाँ, या तो साइन करेंगे या स्वीकृति रोक लेंगे, साइन करने या ना करने दोनों का पॉकेट वीटो वाला मामला हो जाएगा। या राज्यपाल को निर्देश देंगे कि वो विधेयक को पुनर्विचार के लिए लौटा दे, मतलब वही सस्पेंसिव वीटो। और यहां एक बात समझनी है और वो अच्छे से समझ में आ भी जाएगी, अगर कोई विधेयक जो राज्य की विधायिका के पास राष्ट्रपति भेज दे वापस और वो विधेयक वापस पारित करके आ जाए कि लो फिर से कर, हाँ सोच लिया आपने, सोचने के लिए कहा था, सोच लिया हमने, पुनर्विचार कर लिया, अब लो करो साइन, तब भी राष्ट्रपति साइन करने के लिए बाध्य नहीं है। ना मतलब ना, नो मीन्स नो, नहीं करना, कोई जबरदस्ती नहीं। लेकिन संसद को नहीं बोल सकते नो मीन्स नो, ठीक है। वो कई सारे पति होते हैं ना जो बाहर बड़े शेखी बघारते हैं सबके सामने बड़ा कि एक बार जो मैंने बोल दिया नो मीन्स नो, और घर में पत्नी के सामने नहीं बोल पाते नो मीन्स नो, एक बार बोल देंगे ज्यादा से ज्यादा, और जहां पत्नी ने आंखें दिखाई थोड़ी सी तो फिर सारे वीटो जो है कैंसिल हो जाते, खत्म। संसद के मामले में नहीं हो सकता। संसद अगर कोई विधेयक पारित करे तो संसद द्वारा पारित विधेयक को राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए भेज तो सकते हैं, पर वही विधेयक अगर संसद फिर से पारित कर दे तो फिर फिर कोई ऑप्शन नहीं। राज्य के विधायिका को डरा लो जितना डराना, ये पावर आपको वहां मिला हुआ है।
ठीक है, तो ये राज्य की विधायिका के मामले में इतना याद रखना कि वापस भी अगर वो विधेयक आ जाता है तो राष्ट्रपति साइन करने के लिए, हस्ताक्षर करने के लिए बाध्य नहीं है। चलिए, विधायी शक्ति में और क्या है? विधायी शक्ति में संसद के सत्रावसान की अवधि में अध्यादेश जारी करने वाला। अगर संसद छुट्टी पर है, संसद सत्रावसान हो गया है, तो ऐसे में राष्ट्रपति अनुच्छेद 123 का प्रयोग करके एक अध्यादेश जारी कर सकते हैं, एक ऑर्डिनेंस जारी कर सकते हैं। इस पर भी मैं डिस्कस करूंगा आपके साथ कि अध्यादेश जारी कैसे होता है, क्या पावर होता है, किन परिस्थितियों में होता है और अध्यादेश क्या है। देखो, अध्यादेश दरअसल एक अस्थायी कानून है, टेम्परेरी लॉ कह सकते हो आप इसे। यह अध्यादेश संसद की पुनः बैठक के छह हफ्तों के भीतर, जैसे ही मान लीजिए कोई अध्यादेश राष्ट्रपति ने जारी किया और अध्यादेश जारी करने के बाद संसद की जब बैठक शुरू होगी, आज नहीं तो कल संसद का सत्र तो शुरू होना ही है, जब भी शुरू हो जाएगा उसके छह सप्ताह का समय होता है। छह सप्ताह के अंदर अंदर अगर संसद पारित कर दे तो वो कानून स्थायी हो जाएगा, परमानेंट हो जाएगा, और अगर नहीं करे तो वो अध्यादेश जो है वापस लेना पड़ेगा। क्लियर आ गया समझ में? ठीक है, इसको ऐसे समझो कि आपके माता पिता कहीं बाहर घूमने गए हैं और माता पिता घूमने गए हैं और ऐसे में आपका कोई दोस्त, आपका कोई मित्र आता है आपके पास और सहायता मांगता है, मदद मांगता है कि भाई मुझे रहने के लिए थोड़ा सा आसरा दे दो, थोड़ा सा जगह दे दो, मेरे पास अभी इस समय रहने के लिए कुछ है नहीं। तो आपने कहा कि यार ठीक है, अभी मम्मी पापा बाहर गए हैं तो अभी रहो कुछ दिन के लिए, फिर वो आएंगे तब देखेंगे। फिर आपने उसको रख लिया, आपके साथ रह रहा है। महीना डेढ़ महीने बाद माता पिता आपके फिर आए वापस। अब आपके माता पिता आए और आपने सबसे पहले उनके सामने बात रखी। माता पिता ने कहा कि ठीक है रह लो तो रह लो। माता बाप ने कहा कि नहीं, नहीं रख सकते, पता नहीं कहाँ से आया है, कौन है, हम तो जानते भी नहीं, कल से चोरी कर सकता है। उन्होंने मना कर दिया कि नहीं वापस करो। तो फिर आपको बोलना पड़ेगा अपने मित्र को जाके कि भाई अनफॉर्चुनेटली नहीं चाहते घर वाले, सॉरी, तो फिर उसको जाना पड़ेगा। अध्यादेश का मामला सेम ऐसा ही होता है। संसद जब तक नहीं है तब तक आप मजे ले लो, जैसे ही संसद आएगी, संसद का सत्र शुरू होगा, तो छह सप्ताह के अंदर अंदर आपका वो अध्यादेश या तो संसद पारित कर देगी या वो खत्म हो जाएगा।
ठीक है, तो ये विधायी शक्ति है। अब विधायी शक्तियों में और कुछ बचा है क्या? और बचा है। देखो, ये जो हमारे सीएजी हैं, नियंत्रक महालेखा परीक्षक, और जो संघ लोक सेवा आयोग है, वित्त आयोग है, ऐसे कई सारे आयोग की जो रिपोर्ट है, आपने देखा होगा कि संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष जो है, अध्यक्ष या हमारे सीएजी अपनी वार्षिक प्रतिवेदन राष्ट्रपति को सौंपते हैं और वो उसको संसद के दोनों सदनों में रखवाते हैं, प्रस्तुत करवाते हैं। ये भी विधायी। इसके अलावा वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह, तीन देखो, लक्षद्वीप और दादर नगर हवेली और दमन दीव, तीन केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनके लिए शांति, विकास और सुशासन के लिए नियम बना सकता है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप और दादर नगर हवेली दमन दीव के लिए नियम बना सकता है। पुदुचेरी के लिए भी वह नियम बना सकता है, लेकिन केवल तब जब वहां की विधानसभा निलंबित या विघटित अवस्था में हो। ठीक है, चलिए बस, तो अब विधायी शक्तियां हो गई हैं। कल वित्तीय शक्तियां और कल मतलब कल तो रंगपंचमी है, कल आप लोगों का ऑफ रहेगा। ठीक है, कल रंग होली के दिन हमारा ऑफ नहीं था, कल रंग पंचमी है तो कल आपकी क्लास नहीं होगी, परसों होगी। तो आप सभी लोग इस सेशन को आगे अटेंड करना चाहें, भारत के राष्ट्रपति की वित्तीय शक्तियां, भारत के राष्ट्रपति की वीटो शक्ति, राष्ट्रपति की न्यायिक शक्ति, आपातकालीन शक्तियां जो भी बची हुई है वो हम डिस्कस करेंगे परसों। परसों मतलब तेईस तारीख को। ठीक है, तो आप सभी को रंग पंचमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बधाई हो। और ठीक है, आप सभी लोग सेशन को जाते समय लाइक करना ना भूलें, इसे शेयर करें, सब्सक्राइब करें इस चैनल को, और कमेंट बॉक्स में फीडबैक दें अगर आपको सेशन अच्छा लगता है तो, नहीं लगता है तो जो भी है आप बताइए। हम फिर मिलेंगे। और ये मेरा रेफरल कोड है, इसको भूलना नहीं, सी के लाइव, ये रेफरल कोड है। जिस भी बच्चे को एडमिशन अनअकैडमी पर लेना हो कभी भी कोई सा भी, तो आप ये रेफर कर सकते हो। इसको आप अप्लाई करेंगे सी के एल आई वी ई, जैसे ही अप्लाई करेंगे तो टेन परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको मिलेगा, और टेन परसेंट के डिस्काउंट के साथ व्यक्तिगत रूप से आप, मैं आपको गाइड भी करता हूं, तो आप लोग इसको यूज कर सकते हैं। ठीक है, C K L I V E. Okay guys, so thank you, thanks for watching. आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मुलाकात होती है आपसे जल्द ही। Bye bye, take care, जय हिंद, let's crack it.